मतलब तुम लोग चाहते हो कि बंद कमरे में हम नाचें भी तुम्हारे लिए और बाहर निकल कर तुम्हारी चप्पलें और गालियां भी सहें, तो ऐसा नहीं होने वाला। टू मच। क्या हम भी हरीम शाह की तरह जब ये बातें आकर बोलेंगी कि आपके मियाँ हमसे मिलते हैं तब आप चुप करेंगी? लेकिन हम मजबूर हैं, हमें सिर्फ खाना खाना था। तुम में से किसी के मियाँ ने गाड़ी रोककर नहीं बोला कि ये प्लेट लो, खाना खा लो, घर चले जाओ। सबने खोला, दरवाज़ा खोला, अंदर आ जाओ। चलती फिरती लाशें हैं हम, ये कपड़े पहने हुई लाशें हैं, ये खूबसूरत चेहरे जो तुम्हें नज़र आ रहे हैं ना, ये हमारे ज़िंदा रहने के ज़रिए हैं। आज हम ऐसी नहीं दिखेंगे ना, हमें खाना नहीं मिलेगा, हमें फंक्शन नहीं मिलेंगे, हमें भीख नहीं मिलेगी। कौन धंधा नहीं करता है? मैं इस चीज़ को गलत या सही नहीं बोल रही हूँ, मैं बोल रही हूँ हमें ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड करो, हम खुद परेशान हैं। हम रोड पे नहीं नाचना चाहती, हम धंधा नहीं करना चाहती, हम भीख नहीं मांगना चाहती। तो उन्होंने बोला हाँ बड़ी अच्छी बात है। हमने कहा हमें काम दे दो क्योंकि पेट तो हमारा भी लगा। उन्होंने कहा अरे चल हिजड़े तुझे काम देंगे, निकल यहाँ से। फिर हम क्या करें, भूखी मर जाएं? खुदकुशी भी तो हराम है। तो जिंदा रहने के लिए हम सब कर रही हैं, पहले हमें लाकर हमारा जिंदा रहने का हक दो, फिर ये बात करना हम धंधा करती हैं क्या नहीं करती। तो ये मैंने उनसे बोला गुरुजी मैंने पढ़ना चाहती हूँ मैं। तो देखिए उनके पास वो था जो उन्होंने मुझे ऑफ़र किया, जो उनके पास था, भीख मांग लो, नाच लो या हम बिस्तरी कर लो किसी के साथ, यही है ना, और तो कोई रास्ता है ही नहीं ना। बारह जनवरी की रात को मैं सोई, I was nobody. मैं जब सुबह उठी तो I was everybody, that was the thing. मैं जब उठी मेरा फ़ोन हैंग था, इतने मैसेजेस थे, मुझे नहीं पता था मेरा रिजल्ट आया।
हाय सारा, कैसी हैं आप?
Hello, I am good as usual, what about you?
हसीन लग रही हैं हमेशा की तरह।
मैं पैदा ही हसीन हुई थी भाई, लग क्या रही हूँ?
अच्छा, ये इसी से शुरू करते हैं कि जो आपने कहा कि पैदा ही मैं हसीन हुई थी, तो नहीं, मैं पूछना ये चाहता हूँ कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो ये कॉन्टेक्स्ट है कि जो जब हम बात करते हैं ख्वाजा सरा की, जब हम बात करते हैं transgender की, और एक अजीब कन्फ्यूजन है, वो कहते हैं जी कि वो इंटरसेक्स को उसके साथ मिक्स कर दिया है कि शायद आप पैदा ही जो है वो ट्रांस होते हैं और आप पैदाइशी जो है नहीं, और पैदाइशी जो है कोई नुक्स होता है जो सोसाइटी जिस तरह से उसको देखती है, तो आप इसको आई मीन कि ये क्या रियलिटी क्या है?
किससे? हम्म, क्या पूछना चाहते हो? अच्छा, सुनने में क्या अच्छा लगता है तुम्हें? सुनने में क्या अच्छा लगता है तुम्हें? वही सवाल वापस। मतलब तुम्हें सुनने में ये अच्छा लगता है कि मैं पैदाइशी हूँ, या तुम्हें सुनने में ये अच्छा लगेगा कि मैंने transition किया, या तुम्हें सुनने में ये अच्छा लगेगा कि मेरे पे कोई बर्थ डिफेक्ट था। जो तुम्हें अच्छा लगता है ले लो।
नहीं देखें, मेरा तो मैं, मेरे सुनने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना कि मुझे सुनने में क्या अच्छा लगता है, लेकिन ये होता क्या है, मतलब अगर हम इसको थोड़ा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो।
अंडरस्टैंड देखो, अंडरस्टैंड तो आप तब करोगे ना जब आप को सेक्स और जेंडर के ऊपर डिबेट ऑन होगी। आपने तो वो डिबेट ही, आपने या हमारी कंट्री ने वो डिबेट तो ऑन की नहीं है, हम तो डायरेक्ट रिजल्ट पर पहुँचे हैं। अभी तक तो ये डिफाइन मुझे नहीं हो कर पा रहे। अगर इस डिबेट को लेकर चलते हैं, पैदाइशी वाले मसले को लेकर चलते हैं, तो कितनी ख़वातीन तो ऐसी हैं जिनमें यूट्रस नहीं होता या उनके बच्चे पैदा होने के बाद ट्यूमर हो जाता है, कुछ भी होता है, यूट्रस निकालना पड़ता है, तो उन ख़वातीन को कहाँ डालोगे? अगर डिफेक्टी पर जज हो रहे हैं तो फिर कहाँ डालोगे? वो मर्द हजरात जो बच्चा पैदा नहीं कर सकते उनको कहाँ डालोगे? उनको भी हमें दे दो। तो बात सारी इतनी है, इस चीज़ को समझना पड़ेगा, सेक्स अलग है, जेंडर अलग है। हो सकता है पैदाइश के वक्त आज सिर्फ मर्द और औरत आपके ऑर्गन्स हों, लेकिन जो आपकी सोसाइटी सोचती है कि मर्द को ऐसा होना चाहिए, औरत को ऐसा होना चाहिए, ये ना, ये सोसाइटी सोसाइटी वेरी करता है और डिपेंड करता है कि आपकी सोसाइटी कितनी लिटरेट है। और हमारी सोसाइटी इतनी जाहिल है, इतनी गवार है ज़्यादातर कि उनको सिर्फ टॉपिक चाहिए। कोरोना आया तो धड़ाधड़ बच्चे पैदा किए, क्या करें, तफरी, बच्चे पैदा करना उनके लिए तफरी थी। आप बर्थ रेट देखें सिर्फ कोरोना के टाइम का। तो अब जब सियासत का टाइम आया तो एक पार्टी ने कहा क्या करें, हमारा चूरन तो बिक नहीं रहा, बिक नहीं रहा, क्या करें क्या करें क्या करें, ए वो बिल उठा लेते हैं 2018 वाला, वो ख्वाजा सराओं का, उसको हम जिन्स परस्ती का कर देते हैं। अच्छा भाई कर दिया। मैं बिल का आया, बिल में मैं ये नहीं कहती कि मसला नहीं है, मसला किस बिल में नहीं है, किस लेजिस्लेशन में नहीं है। आप खुद सोचें ना, अभी Pakistan मेडिकल हेल्थ एसोसिएशन ने चैलेंज किया है कि सुसाइड का जो बिल है उसको रिवाइज़ किया जाए, सुसाइड को Crime ना दिया जाए। तो जो आपके मौलाना लोग हैं, विथ ऑल रिस्पेक्ट, उन्होंने इसके ऊपर एहतजाज शुरू कर दिए। यानी एक बंदा जो कि इतना डिप्रेस था कि उसने खुदकुशी कर ली, जब वो होश में आता है तो पुलिस वाला कहता है आपने खुदकुशी की थी, आपको जेल जाना पड़ेगा। यानी ये वाहिद जुर्म है जो आपने नहीं किया है ना, तो आप जेल जाओगे, आप बचे कैसे? तो बहुत चीज़ें, लेजिस्लेशन, ये ओवर लेजिस्लेटेड मुल्क है जहाँ पर लेजिस्लेशन इतनी है कि कहीं और नहीं होगी, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन सिफर ये है। तो मसला ये है कि जब सिफर इम्प्लीमेंटेशन होती है तो लेजिस्लेशन में कीड़े निकलते हैं। आज हम पर कीड़ा निकला है, कर ये सुसाइड वाले पर कीड़ा निकलेगा, कीड़ा तो टू फिंगर पेनिट्रेशन का वर्जिनिटी टेस्ट पर भी निकला, कीड़ा तो एबॉर्शन के उस पर भी निकला, पर वहाँ सियासत नहीं चमक पाई। क्यों नहीं चमक पाई? क्योंकि ऐवानों में ख़वातीन मौजूद थी। और किस बात की बहस है, मतलब ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं इंसान हूँ, ये आप मानते हैं? आप अगर नहीं भी माने, ये मेरे दो हाथ हैं, ज़बान है, पैर हैं, काफ़ी कुछ है वैसे तो, लेकिन बेसिक ह्यूमन के पास जो होना चाहिए सो कॉल्ड वो पूरा है। और सॉरी मैं वर्ड यूज़ कर रही हूँ डिसेबल्ड का, क्योंकि मैं किसी को डिसेबल नहीं समझती, हर इंसान अपने तरीके में एबल होता है स्पेशली। तो ये जो डिसेबल्ड की कैटेगरी थी उससे भी अगर आप देखें तो हम उसमें भी फॉल नहीं करते, हम एक तरीके से abled functionally so called society के लिहाज से हैं। तो मुझे सवाल तो मेरा सिर्फ ये है ना कि लोग बोलते हैं आप क्यों कुछ नहीं करते, आपने नहीं बोला, ये नहीं बोला। अरे मेरी जिम्मेदारी नहीं है ये, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं ऐवानों में बैठे हुए लोगों को बोलूं कि वो बोलें, लेकिन ऐवान में मैं नहीं जा सकती, मेरे पर दरवाजे बंद किए हुए हैं। तो ये जो ह्यूमन राइट्स के ऊपर बात करते हैं, चाहे वो जमात इस्लामी हो, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, चाहे वो पीटीआई हो, चाहे वो पीएमएलएन हो, या या कोई भी और किंग्स पार्टी हो, वो हाँ ओपन बात कर रही हूँ, तो वो ये नहीं सोचते कि हम कह रहे हैं कि ये लोग गलत हैं, लेकिन ह्यूमन राइट्स तो Pakistan फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स तो देगा ना मुझे, बात तो ख़त्म हो गई। नहीं मानो ट्रांसजेंडर आर वुमेन, नहीं मानो, किसने बोला मानो को भाई, नहीं मानो। ट्रांसजेंडर आर मैन, फिर ये भी नहीं बोलो। जब एक हम तुम्हारी मान रहे हैं, एक तुम हमारी मानो, बीच पर आते हैं ट्रांसजेंडर आर ह्यूमन बींग्स, ख़त्म, ना तुम्हारी ना मेरी, जाओ। शादी हम वैसे तुम्हें तुमने हमें करने नहीं देनी है एक्स कार्ड पर, तो रोला किस बात का है वो बताओ, मसला किस बात का है? मसला कुछ नहीं है, मसला है कि तुम्हारे कपड़े नहीं बिक रहे हैं तो हम पर सियासत, मसला ये कि तुम्हें मेयर बनाना था तो हम पर सियासत, मसला ये है कि जिस पार्टी ने मसला किया उन्हीं ने ख्वाजा सरा की सीट पर केएमसी में एक बंदी बिठाई हुई है, तो मतलब मसला तो था ही नहीं। तो आवाम को बेवकूफ़ बनाना बंद करो, आवाम बेवकूफ़ नहीं बनेगी। हो सकता है इस वीडियो के बाद आप मेरी भी वीडियो देख लें, इतने सारे इंस्टाग्राम के पेज है, थैंक यू आप लोड कर देंगे तो मैं खुद बोल रही मेरी फ़ैन फॉलोइंग और बढ़ जाएगी, क्योंकि आप तो बेच रहे हो झूठ, ठीक है ना, आप बेच रहे हो झूठ और आपको शर्म आनी चाहिए। आप आप लोग हमारे मज़हब को या किसी भी मज़हब को आप यूज़ कर रहे हो अपना चूरन बेचने के लिए, गलत बात है। आप अगर सही में होते नहीं देते, आप जितनी भी लेजिस्लेशन आती है आप कहते हैं हम ट्रांसजेंडर की सीट नहीं देंगे किसी ट्रांसजेंडर को, कोई और पार्टी रख ले, तब मैं मानती आपने कुछ किया। नहीं, आपने तो ली। मेरा आपसे कोई खुला तजाद नहीं है इस पार्टी से, बड़े ही प्यारे लोग हैं, मैं उससे अच्छी बात है, मैं आपको झूठ क्यों बोलूँ, मेरे से बड़ी अच्छी बात है। लेकिन यहाँ मैं मैं नहीं बैठी हुई हूँ, यहाँ मैं वो बंदी बैठी हूँ जिसकी शायद बात लोग सुन लें। तो मैं कहना चाहती हूँ आप करें, हम भी चेंज करना। मैं तो कह रही हूँ मेरी कम्युनिटी में बहुत बुराइयाँ हैं, मैं तो खुद कह रही हूँ हम में बहुत बुराइयाँ हैं। बुराई तो सबसे बड़ी ये है कि ये कम्युनिटी क्यों कहा जाता है, मतलब आप पंजाबी हो, आप पश्तून हो, आप सिंधी हो, चलो ये सारी हमने कहा हम सिंधी कम्युनिटी से हैं, पंजाबी कम्युनिटी, चलो एक वक्त को, खैर मुझे तो ये भी रेसिज्म लगता है, चलो एक वक्त को बोल दो। कभी हमने सुना है औरतों की कम्युनिटी, मर्दों की कम्युनिटी, तो ये ख्वाजा सरा, हिजड़े, transgender की कम्युनिटी क्यों कहा जाता है हमें? हम इंसान हैं, हमें फ़र्द समझो ना पहले। तो this word is very complicated, I don't feel comfortable in this word community, but लोगों को समझ नहीं आता, बोलनी पड़ती है। तो ये है पूरा मामला।
तो सारा मुझे ये बताएं कि आ, किस तरह से आई I mean कि ये transition किस तरह से हुई और आ, क्या उसकी वो वो struggle क्या थी? मैंने तो कुछ मुझे उसको विटनेस करने का मौका मिला।
एग्जैक्टली, मैं कुछ struggle के लिए सरप्राइज़ भी रहने चाहिए क्योंकि गो टू हेल मूवी आएगी तो वो भी आप उसमें भी देखें। अब तुम तो जानती हो struggle, देखो इन शॉर्ट में बताऊंगी क्योंकि मैं ज़्यादा डिटेल नहीं बताना चाहती, क्योंकि मुझे लगता है मैं बहुत मशहूर हो गई हूँ और मेरे जब नाम पर मूवी बन सकती है तो मुझे हर जगह अपनी struggle नहीं बतानी चाहिए पूरी। A movie should be made on me, पहली चीज़। दूसरी चीज़ struggle तो देखो ना, struggle तो ये थी कि मैं पैदा हुई या जो भी सीन था, जब मैंने होश संभाला तो struggle तो ये है कि मैं बोलती थी लड़की, लोग बोलते थे नहीं तुम लड़की नहीं हो, मुझे समझ नहीं आया, प्यूबर्टी तक पहुंची तो मैंने बोला मैं लड़की हूँ। लोगों ने बोला तुम ऐसी लड़कियों को transgender कहते हैं, hijra कहते हैं, ख्वाजा सरा कहते हैं, छक्का कहते हैं, पौने आठ कहते हैं, केक कहते हैं, पर लड़की नहीं कहते। तब मैं तो बिल्कुल ही वो हो गई, ये क्या, क्योंकि देखो ऑनेस्टली मैं सिर्फ लड़की थी, मैं अपने आप को अभी भी लड़की मानती हूँ। आप जो करना चाहें करें, आप मेरे घर के सामने दंगे फसाद करें, पर मैं लड़की हूँ, मैं कुछ नहीं कह सकती। मैंने आपके बेटे का रिश्ता नहीं मांगा है, मैंने सिर्फ अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा है कि मैं एक लड़की हूँ और ये कोई मेरी वो चीज़ नहीं है कि इसको आप सेक्सुअली लिंक कर दें कि मैं लड़की हूँ तो मैं लड़कों के साथ कुछ नाजायज़ ताल्लुकात बनाना चाहती हूँ, ऐसा नहीं है। मैं फील करती हूँ जो चीज़ हूँ। आपने बोला कि तुम जैसी लड़कियों को hijra कहते हैं, मैंने कहा चलो ठीक है मैं एक hijra हूँ। फिर आपने बोला आप लोगों, आप जो लोग हो ना हिजड़े लोग, वो हो ही नहीं, उनको अब हम मर्द कहते हैं। मतलब क्या टॉफ़ी बट रही है? जो बोलते जाओ, लड़की बोला माना नहीं, hijra बोल दिया, hijra मान लिया तो अब कहते हिजड़े भी नहीं हो, अब तुम लोग मर्द हो। मुझे लगता है मर्द मैं बोलूंगी तो मुझे बोलेंगे तुम एलियन हो, लिटरली। तो ये जो, और ये होते कौन है पूछने वाले, मुझे बताओ।
So when you were growing up, और जब वो कहते थे कि आप लड़की लग रही हो तो वो किस वजह से कहते थे? क्या आपका गेटअप आउटलुक उस तरह से थी?
ये मैंने तो कहा ना, देखो हर चीज़ ग्रूम हो सकती है। सेलिब्रिटीज़ के आप पिक्चर्स देखते हो ना बिफोर एंड आफ्टर की, इंडियन की बड़ी मशहूर सेलिब्रिटी, मुझे बड़ी प्यारी लगती है वो बंदी, मौनी रॉय नाम है, नागिन ड्रामे में भी आती थी। उसकी क्योंकि सास भी कई बहू का पिक्चर है और अभी क्या है, तो दोनों डिफरेंट बंदी हैं। डजेंट मीन कि वो कोई अलग हो गई। उसने अपने आप को अगर उसके लगता है कि उसने इम्प्रूव किया तो मैं क्यों नहीं कर सकती? मैं लिप्स में फिलर क्यों नहीं डाल सकती? मैं अपनी बोटॉक्स क्यों नहीं करा सकती? मैं बॉडी को मॉडिफाई क्यों नहीं कर सकती? मतलब मतलब you can accept body modification of Matira but not of transgender. ये क्या है? तो इंसान ट्रांसफॉर्म होता है, कभी भी होता है। ये क्लिनिक्स इसीलिए तो खोले हैं। तो अगर हमने कर लिया तो क्या बड़ी चीज़ हो गई।
सो, हमेशा तुम्हें लगा कि नहीं तुम औरत हो।
मुझे तो अभी भी लगता है और मुझे मरते दम तक लगा जाएगा, क्योंकि मैं हूँ। लगता क्या है, मैं हूँ। ये लोग तो नहीं मान रहे तो मैं कुछ नहीं कर सकती। मैंने तो एक्स कार्ड भी नहीं बनाया, मैं तो कैमरे के सामने बोल रही हूँ, मैंने एक्स कार्ड क्यों नहीं बनाया? मुझसे देखो, हर इंसान की ना कुछ बेसिक ख्वाहिशात होती हैं। एक बच्चे को ना पता नहीं होता कि उसकी ख्वाहिशात जायज़ हैं या नाजायज़ हैं। मुझे नहीं पता कि ये नाजायज़ है या जायज़ है, पर मेरी ख्वाहिश थी मैं औरत हूँ, मुझे औरत के कपड़े पहनने हैं, मुझे शायद माँ बनना था, मुझे बच्चा पैदा करना था। ये मेरी ख्वाहिशात हैं। इन ख्वाहिशात को अगर नाजायज़ आपकी नज़र में हैं तो हो सकती हैं, पर मेरी नज़र में जायज़ हैं और मैं इन ख्वाहिशात को पूरा करूँगी। मैं बच्चा पैदा नहीं कर सकती पर बच्चा अडॉप्ट ज़रूर कर सकती हूँ। मैं बच्चे को, मैं शायद एक बच्चे को अपनी कोख से पैदा करके माँ नहीं बन सकती, पर मैं बच्चे को अडॉप्ट करके माँ बन सकती हूँ। वो आप मुझसे नहीं छीन सकते हो, आप लगा लो ज़ोर। तो नथिंग इज़ इम्पॉसिबल। हम लोगों को ना थोड़ा टॉलरेट करना चाहिए एक दूसरों को। हमें देखना चाहिए कि हमारा कंट्री किस लेवल पर है। आज हम बात करते हैं, अभी चंद्रयान गया इंडिया का चांद के साउथ पोल पे, तो आई अच्छा पब्लिक जो है ना हमारी बड़ी फ्रेंडली है इंडिया Pakistan की। जो हेट आपको नज़र आती है ज़्यादातर सोशल मीडिया पर नज़र आती है, या हमारे पॉलिटिशियन जो झंडे गाड़ देते हैं ना अपनी सियासत के चमकाने के लिए, वो है। तो ऐसे ही ना मैं बैठी हुई थी, हम लोग लंच कर रहे थे, मैंने बोला यार इंडिया वेंट इनटू चंद्रयान, उनका सक्सेसफुल हो गया, and I was literally happy and I am happy. मैं क्यों बोलूँ, झूठ बोलूँ मैं हैप्पी नहीं हूँ। तो समबडी सेड टू मी मजाक में, हाँ जाने दो उन लोगों को, जन्नत में तो हमने ही जाना है ना।
मेंटालिटी मतलब आप अपने बच्चे को लिटरेसी नहीं दे रहे हो, आप औरत की एजुकेशन पर पाबंदी लगा देते हो। मैं बात कर रही हूँ अभी अफ़गानिस्तान, मैं बात कर रही हूँ उन कंट्रीज़ पर जहाँ रिलीजियस एक्सट्रीमिटीज़ हो रही है, तो वो कंट्रीज़ कैसे एम्पावर्ड होंगी? हमारा डॉलर का रेट क्या है और इंडिया का क्या है? एलवी इंडिया में खुल गया, ब्रांड्स इंडिया के तमाम सीईओ बड़े इंडिया के हैं, लेकिन आप कहते हो हम उनसे बेहतर हैं। हमें फिर कोशिश भी करनी चाहिए ना बेहतर बनने की। स्टार्स की रिस्पेक्ट आप अपने नहीं करते हो, सेलिब्रिटीज़ को क्या समझते हो आप? मिरासी समझते हो ना? लक्स अवार्ड को आपने क्या समझा हुआ है कि सारी ख़राब औरतें जमा हो गई हैं उस अवार्ड के अंदर, यही समझा हुआ है ना। सब पहले कंदील थी, अब सबा कमर आ गई है। गालियाँ आप ऐसे दे रहे हो ना। और वहाँ एक उनकी है प्रियंका चोपड़ा, उन्होंने उसको ग्लोबल स्टार को रिस्पेक्ट दी, दरवाजे खुले, गुची, आलिया भट्ट, एलवी, दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा, मतलब एवरीथिंग इज देयर। तो आप कुछ गलत कर रहे हो, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप रिलीजन को फॉलो ना करो, क्यों नहीं करो, बड़ा खूबसूरत है इस्लाम, करो फॉलो, लेकिन आप दूसरों को मत बोलो कि तुमने ये किया है वो गलत है, वो जाने उसका रब जाने, तुम होते कौन हो बीच में बोलने वाले। तो बस ये ना कड़ाना बंद कर दें तो अच्छा रहेगा। होगा कुछ नहीं, आप भी बोलते रहेंगे आपका चूरन बिक रहा है, मुझे लग रहा है तो बेचें, लेकिन होना कुछ नहीं है। बात तो इतनी आपने सीट दे दी।
अच्छा नहीं, मुझे ये बताओ कि आई मीन कि ड्यूरिंग जब ये उसके बाद तुमने बताया कि ये प्रेशर था सोसाइटी की तरफ से और किसी भी तरह नहीं छोड़ते कि आप कहते हो कि चलो मैं ख्वाजा सरा हूँ फिर नहीं छोड़ रहे, आप कहते हो मैं औरत नहीं हूँ मर्द हूँ फिर नहीं छोड़ रहे, तो किसी भी तरह आपको सोसाइटी लेबल तो करती रहेगी, ठीक है। उस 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 सारी प्रेशर के अंदर आप फिर किस तरह से मतलब वो सरवाइव किया और उस उस सारी चीज़ को किस तरह से फेस किया फिर?
देखो जवाद, तुमने अभी खुद ही कह दिया, अगर मैं आज भी ये बात बोल देना, हम सारे हिजड़े ख्वाजा सरा, मैं अब ये वर्ड क्यों यूज़ करती हूँ, गाली लोगों ने बनाया है ना, मैं तो यूज़ कर रही हूँ, मैं hijra हूँ, गाली लगती थी ना, मुझे खुद लगती थी, मतलब कोई मैं गली से गुजरती थी तो बोलते थे देखो खुसरा जा रहा है, मेरे अंदर गुस्सा आ जाता था, मैं दिल का सर फाड़ दूँ उनका। पर अब वो स्टेज आई है, मैं सोचती हूँ मुझे गुस्सा क्यों आ रहा है, मैं तो हूँ। तो ये नाम हमारी गाली नहीं है, इसलिए हमें एक्सेप्ट करना है, पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ जवाद, आ, इस चीज़ को लोगों ने जब ये, मैं जब अपने आप को फैमिली प्रेशर की वजह से ना बड़ा लड़का टाइप बनाने की कोशिश मैं करती थी, लूज़ लूज़ टी शर्ट्स पहनना, जीन्स पहनना, इवन मेरी कुछ पुरानी पिक्चर्स हैं उनमें मैंने हेयर्स चिपकाए हुए हैं दाढ़ी के तौर पर। मतलब my case was very serious. मेरी मम्मा जो है ना वो अभी भी बड़ी सपोर्टिव थी, उस वक्त भी उनको शायद कहीं ना कहीं समझ आ गया था कि मैं मर जाऊंगी, मतलब अगर घर पे ये बात डिस्क्लोज हो गई ना तो मैं मर जाऊंगी। तो काफ़ी चीज़ें उन्होंने की जो कि मुझे उस वक्त बड़ी अहमकाना लगी, जैसे मतलब बात जैसे ये हेयर चिपकाने वाली बात, मेरी अम्मी मेरे इधर ना उल्टा रेजर फिरती थी कि बाल आ जाएं, क्यों? उनको नहीं चाहिए थे, वो मेरे से बड़ी खुश थी। मुझे लगता है मेरी माँ तो चाहती ही बेटी थी, तो she was very happy. But जब घर पे लोग आते थे ना, या ऐसे हाथ लगा दे, चिकना बेटा पैदा किया, मतलब ये क्या है यार, ठरक मिटा रहे हो। मतलब लोगों को नहीं लगता कि चाइल्ड अब्यूज़ किस किस तरह का होता है। आज मुझसे जब मैं अपनी बातें सोचती हूँ तो मुझे नज़र आता है कि एक्चुअली वो मेरे साथ अब्यूज़ हुआ था, वो चाइल्ड अब्यूज़ था। उन अंकल ने जब मुझे गोद पे बिठा कर यूं यूं हाथ लगा रहे थे, वो मज़े ले रहे थे ठरकी साला, पर मैं कुछ नहीं कर पाए ना उस वक्त ना आप, क्योंकि अब तो वो सामने नहीं आता, अब तो वो डरता है मुझसे। तो ये जो है ना, ये अंकल हर घर में है, जो एक्चुअली अंकल नहीं आपके बच्चों पर नज़र रखे हुए हैं। उनको आपकी चिकनी बेटी या चिकने बेटे से फ़र्क नहीं है, उनको फ़र्क सिर्फ एक चीज़ से कि उनका काम कैसे हो रहा है। तो ये चीज़ बड़ी थी। फिर मैं मैंने सोचा कि चलो कर लेते हैं। ऑनेस्टली लिटरली बीच में भी ना मैं बड़ी तंग आई हुई थी, मैं फंक्शंस कर रही थी और पढ़ाई नहीं हो पा रही थी, बहुत बहुत परेशान थी मैं, बहुत ज़्यादा। तो मैंने बोला कि ना ऐसा करती हूँ, बाल वाल कटवाती हूँ, यूनिवर्सिटी चली जाती हूँ। किया, आज से छः सात साल पहले किया, बाल वाल कटवाए, छोटे छोटे बाल करवा दिए, चली गई। आवाज़ आ रही पीछे से, अभी छक्के, अभी हिलना बंद कर, हिलजुल, शाहरुख खान। अच्छा लिटरली हमारे यहाँ बड़ा अजीब मुल्क है कि मतलब he is a famous Bollywood actor, पर हमारे यहाँ किसी को इरिटेट करना हो तो शाहरुख खान, मतलब मुझे पता समझ आता है खुश होना चाहिए कि बुरा लगना चाहिए। रीमा, रेशम, मतलब यार मैंने बाल इतने करवा दिए, पैंट जीन्स लूज पहनी हुई है, चप्पल पहनी हुई है, फिर भी तुम लोगों ने मुझे नहीं छोड़ा। तो फिर मैं अपनी ख्वाहिशात पूरी कर लेती हूँ ना, गाली तो तुमने देनी है मुझे, तो खुलकर दे दे भाई, एक आध और दे दे, चल अपना किस्सा कर ले, कोई मसला नहीं है। और जो ये सारी इतनी बातें करते हैं ना मज़हब के नाम पर, तो मेरी जान ये जो मीडिया है ना, अगर आप इसको अलग एंगल से देखो ना, आपका स्क्रीन पर आना ही हराम है। यहाँ पे आप स्क्रीन पर नहीं आ सकते, जब तस्वीर के ऊपर इतना इशू है तो फिर चलता फिरता मीडिया है। तो हर चीज़ को नहीं करो, साइंस तरक्की ज़माने के लिहाज से बदलना ये तो अहादीसों में है। आप वेपनाइज्ड कर रहे हो इस रिलीजन को हमारे ऊपर। डोंट यूज़ रिलीजन, लॉजिक लाओ, बेसिक ह्यूमन राइट दो, हकूकुल इबाद तो दो, हकूकुल अल्लाह तो मैं और मेरा रब जानेंगे ना, तुम तो मेरे हकूकुल इबाद भी नहीं दे रहे हो।
हम देखते हैं कि अनफॉर्चुनेटली जिस रिलीजन को प्रोटेक्ट करना चाहिए आपके राइट्स को, और जो प्रोटेक्ट करता भी है एट सम एक्सटेंट, और जैसे अभी चाइल्ड अब्यूज़ की बात की तो उसी मज़हब के अंदर जो है वो चाइल्ड अब्यूज़ भी हो रहा है, वो राइट्स भी आपके जो है वो वायलेट हो रहे हैं।
हो रहे हैं, बिल्कुल हो रहे हैं। अब इस पर मैं क्या बोलूँ बताओ मुझे, आप खुद बताओ कि अगर हम देखो डेमोक्रेसी या जमहूरियत, हमने अंग्रेज़ों से ना बड़ी चीज़ें सीखी, हम बोलते रहे गोरे आए हमारे साथ ये क्या, हमारे साथ वो क्या। गोरे हमें एक अच्छी चीज़ भी दिखा गए, वो थी जमहूरियत, डेमोक्रेसी। बादशाहत सिस्टम से जमहूरियत की तरफ हम लोग आए। तो डेमोक्रेसी ना बड़ी अच्छी चीज़ है। तो हमें इस चीज़ से सीखना चाहिए कि लोग क्या सोचते हैं, या मिनिस्ट्रीज़ या पार्लिमान या ऐवान जो सोचती है उनको ह्यूमन इश्यूज़ पर बात करनी चाहिए। रिलीजन इश्यूज़ बात करना ऐवानों में मुझे दुरुस्त नहीं लगता। जब तक ये चीज़ नहीं बदलेगी कुछ नहीं बदलेगा। अब आप बताओ ना, अगर चलो आपने लेट्स सपोज हम एक मुस्लिम कंट्री में, आपने इस्लाम के नाम पर ये सारी बातें बोली, कल को एक क्रिश्चियन, एक हिंदू, एक सिख, मतलब जितने भी रिलीजन वाली ट्रांस हैं वो बोले हम पर तो लागू नहीं है ना, ज़ाहिर है हम नॉन मुस्लिम हैं, फिर क्या करोगे? लॉ मुल्क के लोगों के लिए होता है, मुल्क के मज़हब के लिए कानून नहीं होता। ये बात कब समझ आएगी? मतलब नहीं, मुझे नहीं समझ आती। इसलिए तो हमारा बहुत प्राइवेट मैटर होता है। हम दुआ जब मांगते हैं अल्लाह से तो क्यों हमें दुआ नहीं, जिस तरह नमाज पर अजान दी जाती है, क्यों दुआ में ज़ोर ज़ोर से पढ़ने की दुआ नहीं? हम अपनी कुछ प्राइवेट बातें सिर्फ अल्लाह से शेयर करते हैं, हम अपने माँ बाप से नहीं कर पाते। तो ये इंसान बीच में कहाँ से आ गया है अल्लाह और एक इंसान के भी रास्ते में? तो जो ये आ रहा है मैं समझती हूँ कि गलत है, मिसयूज़ कर रहे हैं वो अपनी करंट पावर्स को।
तो तुम्हें लगता है कहीं पे ये स्पेस आगे आके मिलेगा या वो स्पेस जो है और श्रिंक होता जा रहा है?
मुझे फ़िलहाल तो श्रिंक होता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन साथ ही प्रोग्रेस भी नज़र आती है। अब एक तरफ एक फ़िल्म थी, उसको एक शहर में लगने नहीं दिया, ठीक है, transgender उसके अंदर थी एक, अच्छा मतलब उसी प्रोविंस के अंदर जो ट्रांसजेंडर्स पुलिस ऑफिसर्स रख लिए गए, उनको ट्रेनिंग दी गई गई वायलेंस के ऊपर, और बड़ा अच्छा इनिशिएटिव था। तो ये देखें, जब दो चीज़ें निकली, एक जगह आप कह रहे हो ये इलीगल है, ये हराम है, ये ये है, ये ये है, ला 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 ला, और एक तरफ आपने उनके ही सपोर्ट के लिए काम भी किया है जो कि ज़रूरी था, आपको भी समझ आया इतना वायलेंस हो रहा है, इनके लिए ऑफिसर्स रखने पड़ेंगे। तो दोनों एक्ट को जस्टिफाई तो करो आप। देखो यार, ये वही बात है ना कि गेम चल रहा है बस, जिसकी लाठी वो कह रहा है भैंस भी मेरी है। तो बस बेच रहे हैं। जब इनकी सियासत कम होती है हमारा नाम ले आते हैं, जब इनके कपड़े बिकना कम होते हैं हमारा नाम ले आते हैं, जब इनको कुछ नहीं मिलता तब हमें ले आते हैं, जब इनको औरत नहीं मिलती तब हमें ले आते हैं, जब मर्द नहीं मिलता तब हमें ले आते हैं। मतलब कि यूनिवर्सल डोनर हैं।
यही समझा हुआ है इन्होंने हमें। और जब इनका दिल करता है हमें कुछ बना देते हैं। कभी हमें छोटे कपड़े पहना कर किसी आइटम सॉन्ग में खड़ा कर देंगे, है भी सॉन्ग। कभी हमारे उन्हीं कपड़ों के ऊपर जजमेंट पास कर देंगे, भाई फिल्म नहीं लगने देते ना, फिल्म में तुमने लगी भी, उससे पहले भी एक transgender ने पूरा आइटम सॉन्ग के एक मशहूर फिल्म में, वो फिल्म नहीं लगी क्या? लेकिन क्यों इस दफ़ा तुम्हें सियासत करनी थी तो हम बुरे हो गए। और फिर आज जब उनकी पार्टी ने बंदी भी रख ली तो वीडियोज़ आना बंद है, अब हमारे ख़िलाफ़ बात नहीं है। तो इससे क्या जाहिर होता है आपको? इससे ये जाहिर होता है, वो ये जाहिर करना चाहते हैं शायद कि हमें इतराज़ नहीं है, लोगों को इतराज़ है। लोग बेचारे बोल रहे हैं अल्लाह इनको इतराज़ है, हम आपको सपोर्ट नहीं कर सकते। इतराज़ किसी को नहीं है, ये सिर्फ एक खेल चल रहा है बस, कुछ भी नहीं।
अच्छा, मैं उस सारा को जानता हूँ आज से दस साल पहले। आ, मुझे याद है कि उस वक्त जब हमारी मुलाकात हुई और वो एक बड़ा एक क्रिटिकल फेज़ था, बड़ा स्ट्रगलिंग फेज़ था, और उस फेज़ के अंदर when you were studying और, और तुमने पढ़ना शुरू किया एंड you were like कि मुझे डॉक्टर बनना है या मुझे एम बी बी एस करना है, ताकि जो मैं ये जो एक एक ट्रांस का या एक ख्वाजा सरा का जो एक इमेज है उसको मैं जो है वो चेंज करूं। और eventually you did it and I mean this is such an achievement. How?
Jawad, तुम्हें तो पता ही है, आ, मुझे तो इतना तंग कर दिया था, बहुत ज़्यादा तंग कर दिया था सोसाइटी ने, प्यार भी उतना ही दिया है, इसलिए शायद मैं रुक गई। मुझे इतना तंग कर दिया था, आप कहते हैं हमें बुरा कहते हैं, मैं एक मिसाल देती हूँ। मैं फंक्शंस पर जाती गई, मुझे लगा चलें, लोग बड़े कहते हैं बड़ा ईजी वे ऑफ अर्निंग है इनका, खाक ईजी वे ऑफ अर्निंग है बहन, आजा मैं तुझे दिखाती हूँ, एक दफ़ा देख ले वो कैसा ईजी वे ऑफ अर्निंग है। पत्थरों के ऊपर हम नाचती हैं, एक हाथ इधर से आता है, एक हाथ उधर से आता है, मुझे समझ नहीं आता नाचने बुलाया है या कुछ और करने बुलाया है। मैं इतनी जवाब तंग आ गई थी ना, मैं रिबेलियस हो गई थी। और जब बंदा रिबेलियस होता है ना, वो दो काम करता है, एक्सट्रीम काम, या तो एक्सट्रीम अच्छा या एक्सट्रीम बुरा, ठीक है। और यहाँ पर बुरा जो लोगों ने समझा है ना, वो था कि हम डांस करते हैं वो बुरा है। मैं इतनी तंग आ गई थी, बहुत तंग आ गई थी, मैं बस कुछ बहुत बुरा करने वाली थी अपने साथ भी। और क्योंकि मेरे कपड़े यार वैसे ही उतार रहे थे लोग, मतलब मेरे कपड़े फंक्शन पर जाकर भी उतार रहे हो, हमें बुरा भला भी कह रहे हो, अटैक्स हो रहे, गोलियां चल रही।
हम्म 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 अटैक्स भी हो रहे हैं,
मैं इतनी पागल थी कि मैंने बोला था कि ठीक है, अगर तुम लोग मेरे कपड़े उतारना चाहते हो ना, अब मैं कैमरे के सामने उतारती हूँ।
हम्म
मतलब that's what they really wanted ना। बट कहीं ना कहीं ना आ, मुझे ना पढ़ना था, मतलब मैंने हमेशा पहले भी बोला, देखिए मैं नाचना को गलत नहीं कह रही, पर मुझे नहीं नाचना था, मैं पढ़ना चाहती थी। तो that was the last chance Jawad जो कि मैंने इस सोसाइटी को दिया था या अपने आप को दिया था। और मुझे नहीं पता कैसे मेरे रब ने, मेरे अल्लाह ने, या आप जो कहना चाहते हो मेरे बारे में बोल सकते हो, पर उसने वो काम रास्ता हो गया। वो बस एक लास्ट चांस था जिसके पास मैं शायद कुछ ऐसा कर जाती कि मेरे लिए शायद इस मुल्क के दरवाजे बंद कर दिए जाते या मुझे मार दिया जाता या जो भी था। तो वो बहुत डिफ़िकल्ट था वो फ़ैसला, लेकिन हो गया।
हम्म और अच्छा, अभी हम जो बात कर रहे हैं, अगर हम उसी को देखें कि इसी मुल्क ने, इसी Pakistan ने फिर आपको एक्सेप्ट भी किया, वो इज़्ज़त भी दी,
यस, पता क्या हुआ, बारह जनवरी की रात को मैं सोई, ठीक है, बारह जनवरी की रात को मैं सोई, आई वाज नोबडी। मैं जब सुबह उठी तो I was everybody, that was the thing. मैं जब उठी मेरा फ़ोन हैंग था, इतने मैसेजेस थे, मुझे नहीं पता था मेरा रिज़ल्ट आया है, मुझे नहीं पता था यार मेरे पेपर ख़त्म हुए नौ से दस दिन हुए थे, मैं नींद पूरी कर रही थी, मैं इतने मेरी इतनी मेरा वेट लूज़ हुआ था। अच्छा मेरे ने एक मसला था, मैं पढ़ती हूँ ना, मैं खाती हूँ मुझे नींद आ जाती है, तो मैं पूरा दिन पढ़ती थी और मेरी आदत है मैं चल चल कर पढ़ती हूँ और राइट करती हूँ टेबल पर पूरे कपड़े। अच्छा मम्मा ने बड़ा सपोर्ट किया मुझे, लाइक I was saying, mamma was कि खा लो कुछ तो खा लो कुछ तो खा लो, मैंने कहा नहीं मुझे पढ़ना है। और रात के ना ढाई तीन बजे जाकर मैं खाती थी और खाकर ना मैं सो जाती थी, और फिर सुबह मैं छः साढ़े छः बजे उठती थी और पढ़ती थी नॉन स्टॉप रात बारह बजे तक, क्योंकि मेरे लिए भी बड़ा मुश्किल हो गया था ये एयर के गैप्स देना। और मैं ना जवाब फेल नहीं हो सकती थी, मेरे मेरे पास चॉइस नहीं थी।
चॉइस ही नहीं थी।
तो लोगों के पास हो सकता है लोग कह सकते हैं इसने बहुत देर से किया ये किया, मैंने देर से इसलिए किया क्योंकि मैंने किया ही नहीं था। मैंने इसलिए नहीं किया कि मैं फेल हुई थी, मैंने इसलिए किया मैं पेपर में एब्सेंट थी। मैंने इसलिए किया कि जब मैं पेपर देने गई तो लोगों ने मुझे किस तरह से हाथ लगाया, किस तरह से बोला। मैं पेपर जब दे रही थी तो बीच में आकर आ, मतलब क्या बोलूँ, छोड़ो, एग्जामिनर्स वगैरह जो करते हैं यार हरकतें, बस क्या इंसान कह सकता है, हर किसी का अपना ईमान है। मतलब मैं इस चीज़ में घुट रही थी कि मैं transgender हूँ, मैं एक ख्वाजा सरा हूँ, मैं एक hijra हूँ और मैं गलत हूँ, मैं गलत हूँ, मैं गलत हूँ। भाई इतना भर दिया इन लोगों ने मेरे जहन में कि ख़ुद को गलत मान रही थी और मैं गलत कर क्या रही थी। मेरी ख्वाहिशात, मैं जीना चाहती थी, क्या ये गलत था? मैं सांस लेना चाहती थी, क्या ये गलत था? मैं महफूज रहना चाहती थी, क्या ये गलत था? मैं पढ़ना चाहती थी, क्या ये गलत था? मैं डांस फंक्शन छोड़कर एक अच्छी जॉब करना चाहती थी, क्या ये गलत था?
या फिर मैं माँ बनना चाहती थी, ये गलत था?
ये तो सब बेसिक राइट्स हैं।
तो गलत क्या है? मतलब गलत मुझे समझाओ गलत क्या है। अगर तुम ये कहना चाहते हो दुनिया वालों कि गलत सिर्फ ये था होगा या कि मैंने अगर बोला हो कि मैं मर्द से ताल्लुकात कायम करना चाहती थी, तुम यही बोलना चाहते हो ना, छुपा क्यों रहे हो? खुलकर बात करो कि तुम समझते हो कि ये ख्वाजा सरा मर्दों के साथ नाजायज़ ताल्लुकात कायम करेंगे, चलो बहुत ही वाहियात है ये ख्वाजा सरा, मैं भी तो ये मर्द क्यों कर रहे हैं हमसे कायम? तो ऐसा करो मर्दों से जवाब पहले ले आओ, फिर हम जवाब देती हैं, चलो जाओ डील करो। नहीं है जवाब, मतलब मर्दी आ रहे हैं हमारे पास, मर्दी हमारे अगेंस्ट भी आवाज़ उठा रहे हैं, मर्दी हमें हराम करार दे रहे हैं, मर्दी हमारे फंक्शन करवा रहे हैं, मर्दी हमें पैसे दे रहे हैं, पैसे भी तो दे रहे हैं ना, इसमें कोई छुपी फंक्शन पे क्या आम बरसते थे, क्या खजूर बरसते हैं?
हम्म हम्म हम्म
पैसे ही बरसते हैं, मर्दों के हाथ से यूं यूं जाते हैं, हम लेटती हैं तो यूं यूं आते थे। तो इसमें इशू क्या है? इशू तुम्हें मर्दों से है, इशू इस सोसाइटी को मर्दों के बिहेवियर से, transgender का बिहेवियर तो शुरू से वही है, हम गलत थी तो शुरू से गलत थी, तो मर्दों को बोलो पहले अपने आप से जवाब ले आए तब हमसे पूछें, उससे पहले मैं जवाब दूं ही क्यों?
क्योंकि यहाँ पे तो मर्द ही मुनाफिक है।
मैं मुनाफिक नहीं बोलूँगी, मर्द बड़ी प्यारी चीज़ है, वो डायलॉग जो है वैसे सच्चा है, मर्द वाकई प्यारी चीज़ है।
नहीं, हिपोक्रेसी भी तो है ना कि जो मर्द आपके पास आ रहा है, चाहे
और देखो हिपोक्रेट आप किसको बोलो नहीं बोलोगे, जब स्पीचेस में हमारे साहिबरान ये बोलते हैं ज़रा इस्लामिक टच दे दें तो बात खत्म हो गई ना।
नहीं वो तो चलो <laughs> हाँ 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 तो वो इस्लामिक इस्लामिक टच की बात करें या फिर इधर जो टच है उसकी हम बात करें कि वो अपनी सोसाइटी में, अपने माशरे में, अपने जो उसका सर्कल है उसके अंदर वो कुछ हो रहा है, उसके अंदर तो एक बाइज़्ज़त बारोब और वो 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 शख्स है, ठीक है, और दूसरे एंड पे जो है वो जब आपके साथ है तो वो कुछ और है
उसमें तो वो कटरीना कैफ वाला टच है ना। हाँ हाँ देखिए सेपरेट में तो वो कटरीना कैफ वाला टच है, ज़रा ज़रा touch me touch me touch me वो वाला है, लेकिन हमारे साथ तो don't touch me touch me touch me, मतलब सामने ही है भाई। मैं कहती हूँ कि आओ रेट मारो हमारे फंक्शनों पर, एक काम करो, तीन हिजड़े मिलेंगे तुम्हें और चार सौ मर्द, और बुरा हमें कह रहे हैं। चलो भाई चार सौ मर्दों से जवाब लेकर आओ पहले, मैं इस बारे में जवाब ही देना नहीं चाहती हूँ।
जो लुत्फ़ ले रहे हैं।
हाँ भाई लुत्फ लेने वाले को इश्यू नहीं है, लुत्फ देने वाले को इश्यू नहीं है, पर जब तुम्हारे पर बात आ रही है तो तुम्हारे अंदर मसला है। वो अच्छा कह रहे हैं सबको मसला है, मैं इसको देखें पहले मैंने इनको सही करार नहीं दिया।
नहीं देखें, लुत्फ़ लेने वालों को तो इशू है ना।
क्या इशू है?
देखें, जैसे हम एक मर्द की बात कर रहे हैं, लुत्फ़ लेने की बात कर रहे हैं, तो उनका इशू जो है वो हिपोक्रेसी है।
हाँ।
वो एक तरफ लुत्फ़ ले रहे हैं, दूसरी तरफ वो डिसऑन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम तो जानते ही नहीं कौन भाई, ये ख्वाजा सरा तो इस माशरे का जो है वो नासूर है।
डिसोने, हाँ इतने मिनिस्टरों के घरों पे मैं नाची हूँ ना कि नाम बोलना शुरू किए ना तो शर्मा जाएंगे।
ठीक है, बड़े अच्छे लोग हैं, ठीक है, मेरा मुंह मत खुलवाओ। तो ये जो है ना, ये तीन चार लोग जब सियासत नहीं चलती है, जब कुछ नहीं बिकता है तो हम आते हैं, कुछ भी और बात नहीं है।
हम्म
और भाई मैं तो कह रही हूँ पहले मर्दों से जवाब ले लो जो फंक्शंस पर बैठे हैं। बड़ी वीडियो है महक मलिक की, चाहत की, मेरी, सबकी उठाओ, उन तमाम मर्दों को जेल में डालो पहले, फिर हम आती हैं तुम्हारे साथ।
हम्म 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 हम्म
चलो करो, पूरा करो इम्प्लीमेंट। तो ये सिर्फ नहीं चलेगा ना कि हम करें, मतलब तुम लोग चाहते हो कि बंद कमरे में हम नाचें भी तुम्हारे लिए और बाहर निकल कर तुम्हारी चप्पलें और गालियां भी सहें, तो ऐसा नहीं होने वाला।
हम्म।
टू मच।
सारा ये जो हिपोक्रेसी है हमारी सोसाइटी के अंदर, किस तरह ये ख़त्म होगी या नहीं होगी? वो तो हमेशा होती रहे।
नहीं, हिपोक्रेसी तो ख़त्म नहीं होगी ना। देखो, हम हिपोक्रेसी ख़त्म होगी तो जब बात कैसे चलेगा इनका काम? बात तो सारी ये भी है ना कि हिपोक्रेसी कैसे नहीं करें। मैं कभी एक बंदे की आपको बात बता रही हूँ, ऑन कैमरा बता रही हूँ, और एक अच्छे होस्ट हैं, ठीक है, लाहौर से। आ, मैं नहीं, बहुत सारी Transgenders जो हैं उनसे ना बात हुई है, उनकी होती रहती बात, मतलब आप समझदार हैं मैं जो कहना चाह रही हूँ। अभी रिसेंटली उनकी फैमिली में से उनकी, खैर वो, वो बहुत ऑब्वियस हो जाएगा अगर मैंने ये भी बता दिया कि वो कौन है, तो उनकी आइडेंटिटी मैं देखें still I don't want to risk because उस बंदे ने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया है किसी और के साथ। बहरहाल उनकी जो एक वाइफ अदद हैं वो एंटी ट्रांस मूवमेंट में है, ठीक है। अब मुझे आप बताओ, क्या हम भी, देखो अब खैर बोलना नहीं चाहिए लेकिन चलें बोल देती हूँ, क्या हम भी हरीम शाह की तरह जब ये बातें आकर बोलेंगी कि आपके मियाँ हमसे मिलते हैं तब आप चुप करेंगी? ये बड़ा स्टेटमेंट एक मैं दे रही हूँ, और वो बंदी को भी पता है कि उसके मियाँ का है, मतलब जब सबसे है तो छुपा क्या है? फिर भी हमने हमने एक मीटिंग कॉल आउट की कि इनकी बीवी अब ये कर रही है तो हमें क्या करना चाहिए।
हम्म और पता होता ही है।
तो इस पर यकीन जाने सिर्फ मैं नहीं, तमाम हमने डिसाइड किया कि हम नहीं कॉल आउट करेंगे, हम नहीं बताएंगे, क्योंकि अगर हम भी ये करेंगे तो ये तो वही काम हो गया जो वो कर रहे हैं। तो देखिए ना करें, हमने आपके घर बर्बाद नहीं किए हैं, आप हमारी ज़िंदगियां बर्बाद ना करो, क्योंकि ज़िंदगियां बर्बाद होंगी ना तो घर भी बर्बाद होंगे, ये याद रखना। डैमेज दोनों तरफ होगा, ये एक समझ रहे हैं, डैमेज सिर्फ हमें होगा।
तो ये माशरे का रवैया कैसे चेंज होगा? मैं तो इसको चेंज होता नहीं देखता।
नहीं, नहीं चेंज हो सकता। फ़िलहाल मुझे द, अगले दस सालों में Pakistan का रवैया चेंज होता हुआ नहीं बल्कि बदतर होता हुआ नज़र आ रहा है। हम आ, मेरी बात सुने ना, अभी तक तो हम मरियम नवाज़ शरीफ की सियासत पर बात नहीं करते, उसकी खूबसूरती पर अटके हुए हैं। तो पहले ये इस खूबसूरती से सियासत का सफ़र ही जिस मुल्क में अभी तय नहीं हो पा रहा, उसमें आप हिजड़ों की बात क्या करेंगे?
वो एक किताब है ना, बाज़ार हुसन से पार्लियामेंट तक,
फिर तो कैसे आप बात करोगे? अभी सीट ऑफर हुई थी आ, टाउन लेवल पर और लोकल इलेक्शंस में, तो मैंने एक बात बोली, मुझे नहीं पता लोग बहुत ऑफेंड हो गए उस बात पर, पार्टी भी ऑफेंड हो गई, जिनको सीट मिली वो भी ऑफेंड हो गई। मैंने बोला कि देखिए आपने ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट आप transgender लाए, हम हमने अच्छा लगा, वी अप्रिशिएट, सेलिब्रेटेड, बट आपने एक ही जगह एक अंगूठे छाप को भी रखा हुआ है, मैट्रिक पास को भी रखा हुआ है, इंटर वाली को भी रखा हुआ है और डॉक्टर को भी बोल रहे हैं। मतलब कोई लेवल नहीं क्या हमारा? मैं ये नहीं कह रही वो लेवल कम है, बट जब मेरे पास तालीम आपकी ऐवान में बैठने की है, आप वो मुझे सीट कैसे ऑफर कर रहे हो? मतलब हर नीचे पोस्ट हम ही को देनी है। पहले टैक्स नहीं मिलते थे तो हमें बोला जगह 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 मांगो, हमारी जॉब ये थी, जाओ घर में जाकर उनको बेइज्जत करो, बोलो दो, अपने टैक्स पे करो, अपने लोन पे करो। तुमने भी तो हमसे भीख ही मंगवाई, तुमने कौन सा कोई अलग काम कर लिया जो इतने तुम लोगों ने बोल रहे हो महक थिएटर करती है, चाहत थिएटर करती है, ये तुम करती हो। मेरी बात सुनो, रोडों पर भी हम नाची, तुमने हमें थिएटर में नचवा दिया, इससे ज़्यादा तो तुमने हमारे साथ कुछ ना किया। फिर बात आ गई ये धंधा करती हैं, धंधा मैं करती हूँ, धंधा सिर्फ हम करती हैं। किसने बोला? तुमने देखा क्या कानून कहता है जिस तरह सुई में धागा जाता हुआ नजर ना है, कुएं की बाल्टी में पानी भरा हुआ लटकता हुआ नजर ना है, किसने देखा है हमें इस हालत में, जरा बताओ मुझे। लेकिन बोलते हैं सब इल्जाम लगाना है, प्रूफ कुछ नहीं है, सिर्फ बजते हैं बस। तो इन लोगों को इंसान इग्नोर ही कर सकते हैं ना, दो साल से मैं तो इग्नोर करके बैठी हुई हूँ, क्या बात करें इनसे हम।
तो धंधा नहीं करते।
देखो धंधा करते हैं, मैंने आपको ये नहीं बोला कि मेरी कम्युनिटी नहीं करती, मैंने आपको बोला क्या सिर्फ मेरी कम्युनिटी करती है। भीख इलीगल करो मर्द के लिए औरत के लिए, जो कि है, लेकिन मांग रहे हैं ना, तब सिग्नलों से हमें भी उठाओ। धंधे के ब्रोथल तुमने बंद कर दिए, रेड लाइट एरिया के हीरा मंडी बंद कर दी, नेपिया रोड बंद कर दिया, क्या आज home based sex workers female नहीं है? क्या ये जो हमारा जमजमा की रोड है, यहाँ पर रात को लड़कियां मजबूर खड़ी हुई नजर नहीं आती? लेकिन नहीं, धंधा करते हो तुम्हें हिजड़े ही नजर आते हैं ना सिर्फ, तो मतलब वो अलग है। जो लड़के धंधा करते हैं, जो मीडिया के अंदर कास्ट काउचिंग होती है, जो रोल्स के लिए लेटा जाता है, जो जो मीटिंग्स के लिए लेटा जाता है, जो स्कॉलरशिप्स के लिए लेटा जाता है, क्या वो धंधा नहीं है? धंधा है क्या पहले ये बताओ, कौन धंधा नहीं करता है?
मैं इस चीज़ को गलत या सही नहीं बोल रही हूँ, मैं बोल रही हूँ हमें ऑल्टरनेटिव प्रोवाइड करो, हम खुद परेशान हैं, हम तंग हैं, हमें नहीं करना है यार, हमें दर्द होता है। और क्या बोलें तुम्हें हम, मतलब नहीं ना तुम, मतलब हम कहना चाह रही हैं देखो हम रोड पे नहीं नाचना चाहती, हम धंधा नहीं करना चाहती, हम भीख नहीं मांगना चाहती। तो उन्होंने बोला हाँ बड़ी अच्छी बात है। हमने कहा हमें काम दे दो क्योंकि पेट तो हमारा भी लगा। उन्होंने कहा अरे चल हिजड़े तुझे काम देंगे, निकल यहाँ से। फिर हम क्या करें, भूखी मर जाएं, खुदकुशी भी तो हराम है। तो जिंदा रहने के लिए हम सब कर रही हैं, पहले हमें लाकर हमारा जिंदा रहने का हक दो, फिर ये बात करना हम धंधा करती हैं कि नहीं करती। मेरी कम्युनिटी को बुरा भला बोलने की इजाज़त है, गलतियां निकालो लेकिन नाजायज़ नहीं करो। मैं तो खुद बहुत निकालती हूँ, मैं तो खुद उनकी बुराइयां करती हूँ, लेकिन मैं सामने खड़ी हूँ, अगर तुम लोग आओगे मुझे सामने पाओगे। हाँ, it's a bold statement.
Community की अगर हम बात करें तो वो यूनिटी क्यों नहीं दिखने को मिलती?
कचरा है कम्युनिटी में। मैंने आपको क्या बोला, मैं कम्युनिटी की बुराई खुद कर रही हूँ आपसे, मैं ये थोड़ी कह रही हूँ कि सही है, लेकिन कुछ कचरे की वजह से आप सबको सजा क्यों दे रहे हो? चार लोगों ने सोशल मीडिया पर वबाल मचाया, ठीक है, आपने भी किया, जो डिज़ाइनर है, औरत है, मैं उसका नाम लेकर कोई बात नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि I respect women, I respect man and I don't want to be do the same stuff जो उन्होंने किए। लेकिन चार लोगों की वजह से आपने उनके गंद का टोकरा, मेरी कम्युनिटी के लोगों ने आपसे बदतमीजी की, आपने की, उन्होंने की, उन्होंने की, आपने की, उन्होंने इंस्टाग्राम पर फला चीज़ मुंह में लेते हुए वीडियो बनाई, बड़ी वायरल आप लोगों ने की, की चलो कर दिया। उस एक ने छोटे के कपड़े पहने, आपने वो पिक्चर वायरल कर दी, खैर चलो कर दी, लेकिन हाँ वो खैर उस बात पर आप हानिया सबा कमर को नहीं कहेंगे, लेकिन मेरी कम्युनिटी को बोलेंगे चले मान लिया। पर उन चार के कचरे का कीचड़ का टोकरा हमारी पूरी कम्युनिटी क्यों उठाएगी? आप स्पेसिफिक बंदे रिलेटेड बात करो, आप कम्युनिटी को टारगेट मत करो, गलत कर रहे हो आप, ये आपको मानना पड़ेगा। आपने अभी तक मेरे पर वीडियोस नहीं बनाई, मुझे पता है आप बनाओगे, अगर आप मेरा ये इंटरव्यू सुनोगे, आप बनाओ, क्या कर लोगे आप? और कुछ नहीं कर सकते हो आप। आप सिर्फ सोशल मीडिया पर कीबोर्ड वॉरियर बन सकते हो। इतना आपको हुब्बे वतन है ना, तो बॉर्डर में जाओ, वहां अपने सर्विसेज दो, जवानों की सर्विस दो, डिजाइनर कपड़ों के बजाय यूनिफॉर्म डिजाइन करो। ये डेढ़ करोड़ के फानूस के नीचे आंसू बहाना इज नॉट हुब्बे वतनी। तो स्टॉप दिस ड्रामा, बहुत हो गया है। मतलब अगर हम कुछ बोल नहीं रही हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हम बहरी हैं, हम बोल नहीं सकती। हमें पता है हमारे तीन चार लोगों ने गलतियां की हैं, उनकी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है, लेकिन आप तो समझने को ही तैयार नहीं है। आपने तो मतलब ऐसे हमें मतलब लिटरली I really मतलब इन दिनों में ना मैंने बड़ा रिलेट किया, बड़ी ऊंची शख्सियत है, बोलना नहीं चाहिए कि मैंने एक मूवी भी देखी, उसके अंदर ना एटॉमिक बॉम्ब रिलेटेड मूवी थी, उसमें हमारे भुट्टो साहब का रोल प्ले हुआ। इंडियन मूवी थी, शायद चेंज तो ऑब्वियसली उन्होंने किया। फिर मैंने भुट्टो साहब की स्टोरी भी, मैं बड़ी इंस्पायर हूँ, मैं फ़ैन हूँ भुट्टो की, मैं पीपल्स पार्टी की नहीं हूँ, लेट मी क्लियर, पर भुट्टो की डेमोक्रेसी की मैं फ़ैन हूँ। तो मैंने उनके बारे में पढ़ा तो उनको जिस तरह से ली गई पावर्स, उनको जिस तरह हैंग किया गया, तो मैं बड़ा रिलेट कर पाई। ये वही माशरा है जिसने भुट्टो की जो फांसी थी ना उस पर मातम भी मचाया, ये वही माशरा है जिसने भुट्टो को फांसी लगने भी दी। तो इस माशरे से मैं क्या बात करूं जिसको बनाने वाले की एम्बुलेंस तीन घंटे रोड पर ख़राब हो गई थी, जिसने उसकी बहन को गद्दारे मुल्क करार दे दिया, उस मुल्क से मैं क्या बात करूं, मुझे बताओ। कोई बात नहीं कर सकते। जिसमें एक बहुत बड़ा आपका इस्लामिक स्कॉलर एक ऐसे बंदे के आकर मोमिन होने का सर्टिफिकेट देता है जिसके आंखों देखे फंक्शंस मैंने किए हैं, क्या बात करेंगे आप? तो इस मुल्क में आप सिर्फ चापलूसी कर सकते हो, आप चाट सकते हो लोगों की, अगर आपको जिंदा रहना है, ठीक है। और अगर आप ये दोनों काम नहीं कर सकते हो तो आप स्क्रीन से बाहर हो सकते हो, ठीक है। आप बोले चले जाओ ना, असाइलम ले लो। अरे क्यों ले लें भाई, तुम्हारे अब्बा का मुल्क है, अगर है तो हमारे अब्बा का भी है। मैं क्यों Pakistan छोड़ूं इन लोगों की वजह से? हाँ मार तो चलो, अच्छी बात है मर जाऊं, लेकिन मैं मुल्क नहीं छोड़ना चाहती, मैं बदतमीज़ी भी नहीं करना चाहती। लेकिन आप बोलो कि मतलब होता रहे और कुछ ना बोलो, कभी तो होना था, तो आप ये नहीं कह सकते। कहने को लोग क्या नहीं कहते, कायदे आज़म को लोग नहीं कहते वो इम्प्लांट किए हुए थे, उन उन्होंने तफरीक कराई है, तो फिर अब कायदे आज़म का भी नाम उनको हटा दो, नोट से करेंसी से हटा दो। इल्ज़ाम तो किस पर नहीं लगा, तोहमत तो हमारे नाउज़ुबिल्लाह, मैं अपने ज़बान से बोल रही, पैगम्बरों तक लगा दी लोगों ने, इतने खलीज लोग हैं। तो हम लोग तो ऑलरेडी कचरे में पले बड़े हैं, हमने तो वो काम किए जिसको माशरा गंदा कहता है और इजी वे ऑफ अर्निंग समझता है। हम एक कमरे में दस दस डांसर भी रहेंगे, हमने रोडों पर भी नाचे हैं, हमने भीखें भी मांगी हैं, और हमारी बहुत सारी ने रोडों पर धंधे भी किए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हम मजबूर हैं, हमें सिर्फ खाना खाना था। तुम में से किसी के मियाँ ने गाड़ी रोक कर नहीं बोला कि ये प्लेट लो, खाना खा लो, घर चले जाओ। सबने खोला, दरवाज़ा खोला, अंदर आ जाओ। तो ये मर्दों को बोलो, पूछो उनकी क्या, देखो हमारा तो चलो तुम बोल रहे हो हम पागल हैं, सही क्या हम पागल हैं, हाँ चलो अभी लेकर चलते हैं, हम पागल हैं, वी आर मैड, ठीक है, हम पागल हैं, हम नफसियाती, हम ये हैं, हम वो हैं, हम ये हैं, ठीक है, सब हैं। मर्द क्या है बीबी, जवाब दो। अभी भी तुम स्क्रीन में बैठकर यूं यूं कर रही होगी, मतलब ये औरतें जितनी देख रही हैं ना, इनको सिर्फ एक ख़तरा महसूस, मैं समझ सकती हूँ औरतों को क्यों ख़तरा महसूस हुआ होगा, मर्दों का झुकाव हमारी तरफ या फिर उनके उनकी तरफ कम झुकाव, तो थोड़ी कंफ्यूज हो गई हैं। हमारा कसूर नहीं है दीदी, हम थोड़ी तुमसे कुछ कह रहे हैं ना, हम तुम्हारी में से शादी थोड़ी करना चाह रहे हैं। खुद आता है घंटी बजाता है, हम क्या करें, ले जाओ। मियाँ तुम्हारा नहीं जा रहा, पर्चा हम पर फाड़ रही हो। मफहूम है ये, लोग समझ जाएं तो समझ।
और ये झुकाव कैसे है, मतलब ये <laughs>
मतलब कैसे ऐसे, मतलब look at me, just look at me, मतलब एक मैं हूँ, सिर्फ मैं नहीं हूँ। अरे बड़ी खूबसूरत कम्युनिटी है हमारी, देखो जाकर, आंखें तो खुलनी थी। जब तुम घर पे हो, तुम्हारे पास क्या कह सकते हैं, चलो घर पे तुम्हारे पास हो एक टिकटॉकर और सामने तुम्हारे खड़ी हो प्रियंका चोपड़ा, एंजेलिना जोली, तो किसको देखोगे? तो हम इन मर्दों के लिए ईस्टर्न माशरे में वो एंजेलिना जोली, वो माधुरी, वो ऐश्वर्या राय जैसी हैं, जो कपड़े जीन्स टी शर्ट भी पहना है, जिनको इंग्लिश बोलना भी आता है, जिनका बच्चा नहीं हो सकता है। ये झुकाव है बीबी हमारा नहीं है। हम पर ध्यान से पहले अपनी ग्रूमिंग पर ध्यान दो। तुम मतलब औरतें मतलब इतनी अच्छी हैं, मैं फेमिनिस्ट हूँ, पर आपने खुद ही कुछ नहीं किया है। आपका खुद हुलिया, जब आपका मियाँ आता है, आपने काम वाली वाला बना कर रखा है और आपका मियाँ आपको टेंशन नहीं दे रहा है, तो इसमें हम कहाँ से आ गए? हमने तो नहीं दरवाजे पर पूछा था निकाहनामा। जाहिर सी बात है हमें तो खाना खाना है, हम तो निकाहनामा नहीं मांगेगी, पर आपके मियाँ ने तो निकाह किया है, उसने तो अल्लाह के सामने वादे किए हैं, उसने क्यों तोड़ा है? हम तो वैसे जिंदा लाश हैं, हम तो जिंदा लाश हैं। तुम करो अभी और और ट्रोल करो, चलो मुझे करो। मैं एक चलती फिरती लाशें हैं हम, ये कपड़े पहने हुई लाशें हैं, ये खूबसूरत चेहरे जो तुम्हें नज़र आ रहे हैं ना, ये हमारे ज़िंदा रहने के ज़रिए हैं। आज हम ऐसी नहीं दिखेंगे ना, हमें खाना नहीं मिलेगा, हमें फंक्शन नहीं मिलेंगे, हमें भीख नहीं मिलेगी। भीख के नाम पर जब हाथ करते हैं और लड़के हाथ नीचे लेकर जाते हैं ना, ये होता है।
लेकिन ये बनाव सिंगार, ये खूबसूरत दिखना,
क्या ये सिर्फ औरतों का हक है?
ये अच्छा तो लगता है ना। मैं, मैं कह रहा हूँ कि मजबूरी नहीं है ना।
यार सेल्फ लव है यार। नहीं यार, मैं तो भाई, मैं तो देखो अभी जो मैंने बात की वो ओवरऑल की, जहाँ तक मेरी बात है मुझे तो घंटा फ़र्क नहीं पड़ता ये क्या बकवास करते हैं, क्योंकि लिटरली मेरे पास इतना टाइम ही नहीं है। मैं हॉस्पिटल जाती हूँ, कभी मॉर्निंग शिफ्ट, कभी नाइट शिफ्ट, कभी नाइट शिफ्ट, मेरे शूट्स चल रहे हैं, मेरे ब्रांड के साथ एसोसिएटेड हूँ और मेरा बड़ा लिमिटेड सर्कल कर दिया है मैंने पिछले डेढ़ साल में, तो मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कौन इंसान खूबसूरत नहीं रहना चाहता? हर बढ़ती हुई उम्र की औरत ने प्लास्टिक सर्जरी का सहारा लिया। आज कहते हो कि हमने कराई, क्या फिलर्स हमने कराए, क्या बोटॉक्स हमने कराए, क्या सब चीज़ें सिर्फ हमने कराई हैं, तो फिर ये ख़वातीन क्यों करा रही हैं? फिर हम लोग को तो इलीगल हराम ही कह रहे हो ना, तो कॉस्मेटिक क्लिनिक बंद कर दो ना, चलो नहीं कराती हम, ठीक है बंद कर दो क्लिनिक, बंद करो फिर हमसे बात करो, जाओ। नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, ना मर्द सुधरेगा ना क्लिनिक बंद होंगे, बस फ्रस्ट्रेशन हम पर निकल रही है और कुछ भी नहीं है। फ्रस्ट्रेटेड हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं, इनके अपने घरों पे नहीं चलती, हम पर चला रहे हैं।
And what about you guys? Is there no pleasure?
Guys, we are all girls. <laughs>
So is there no pleasure?
Pleasure, देखो जहाँ तक मेरी बात है, मैं ऑनेस्टली तुम्हें एक बात बोलूँ, मैं बोल बोलूँ क्या, मैं सबसे खुलेआम बोल रही हूँ, लोगों ने बड़ा जज किया, मैं एसेक्सुअल हूँ, ठीक है। I don't, ये कि इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आप फील करें, मैं एक transgender हूँ जो तकरीबन आठ नौ साल नाच कर पढ़कर आई है, जिसने Pakistan के हर जगह नाची है, जिसका हर तरीके के बंदे के साथ वास्ता पड़ा है, पर वो एसेक्सुअल है। मेरे साथ जो हुआ, मेरे जिस्म को जिसने हाथ लगाया उसमें मेरी रजामंदी नहीं थी, मुझे सेक्स फील नहीं होता, लेकिन मैं ये नहीं कह रही कि मेरी बाकी सारी कम्युनिटी को भी नहीं होता। सेक्सुअलिटी अलग चीज़ है, मैं सेक्सुअल हूँ डजेंट मीन मेरी पूरी कम्युनिटी होगी। हो सकता है किसी का इंटरेस्ट हो, अगर है तो उसमें मैं उसको बुरा कैसे बोलूँ? मैं कौन होती हूँ किसको ये बोलने वाली कि तुम प्यार नहीं कर सकती हो?
So you are saying कि you don't have any interest in sex.
I don't have, it's not about men, मतलब I have like I, I had, uh, मतलब I never been single, that's also true. I was always with someone or someone or someone or someone or someone. But वो नहीं, there was only to cash, honestly, क्योंकि मुझे तो भाई पढ़ाई करनी थी, चाहे मैं नाच कर पढ़ती कुछ भी करती, कभी किराए के लिए, कभी पढ़ाई के लिए, कभी कभी बहुत और लोगों के लिए भी किया बहुत कुछ।
So there is no intimacy. हम्म, लेकिन कोई इंटीमेसी नहीं थी।
नहीं, I that's the only thing जो मैं बोलती हूँ, ऐसा नहीं मेरी फ्रेंड्स हैं, ठीक है, um, वो उनको अच्छा लगता है। मेरी एक फ्रेंड है, उसको लड़कियाँ पसंद हैं, एक है उसको लड़का पसंद है, दोनों transgender हैं। आप बताओ किससे निकाह जायज़ करोगे? हमें मर्द मानते हो तो जो transgender जिसको लड़की से प्यार हुआ है वो तो फिर तुमने जायज़ करार दे दिया ना, चलो शुक्र एक काम तो किया, कोई मसला नहीं, यही कर दो चलो। तो उनकी है, पर आई डोंट नो क्यों, बट मैं देखो मैं माँ ज़रूर बनना चाहती थी, चाहती हूँ, बनूंगी, पर मैं सेक्स नहीं चाहती ऑनेस्टली। मैं बीच में ना बहुत ज़्यादा रिबेलियस जब हो गई थी, मैंने सोचा था, क्योंकि मुझे सेक्स करना नहीं था और लोग मुझसे ना सिर्फ सेक्स करना चाहते थे। मैं फंक्शन पर जाती थी, मुझे उठा लिया जाता था और मैं रोती थी कि नहीं करो। मैं लिटरली बोलती थी मेरे बाल काट दो। ये मैंने लाइव बोला, मैंने कहा खुदा के वास्ते मेरे लिए कुछ नहीं करो, मेरे बाल काट दो। मेरे दो दफ़ा बाल कटे इस चक्कर में, क्योंकि मेरे लिए सेक्स एक अजियत है, ठीक है। आप उसको रेप बोलें, आप सेक्स नहीं बोलें उसको, पर मेरा रेप तो रेप काउंट ही नहीं होता था। तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल था है, मतलब I don't I like to hang out, मुझे घूमना फिरना पसंद है, बात करना पसंद है, मुझे लड़के पसंद है, लड़कियां पसंद है, पर मुझे सेक्स नहीं पसंद। मुझे नहीं पता मुझे क्या लेबल करना चाहते हो। तो जहाँ तक बात रही इस सारे सिनेरियो की, तो अब आप मुझे सबका छोड़ो, मुझे अब मेरा जवाब दे दें ये सारी हुकूमत, मुझे सारे मौलाना मेरा जवाब दे दें। एक बंदी कह रही है उसका सेक्स में इंटरेस्ट नहीं है, वो सेक्स पूरी ज़िंदगी नहीं करना चाहती, इस पर वो रिटन एफिडेविट देती है, पर वो कहती है मैं औरत हूँ। अब इसमें हराम और इलीगल क्या है? क्या Pakistan का कानून एक मर्द को एक औरत के कपड़े पहनने को जुर्म करार देता है? हाँ तो मैं मुजरिम हूँ, नहीं तो मैं आज़ाद हूँ।
मज़हब तो करार देता है ना।
देखिए, लेकिन पहले ये डिसाइड कौन करेगा मर्द है? मैंने तो बोला मैं औरत हूँ, आप कह रहे हो मर्द हूँ, अब अब कौन सी बात पर डिसाइड करें? ये तो मेरे और मेरे रब का वास्ता है ना। और मुझे एक बात बताओ कि इस्लाम के अंदर, मतलब बड़ा हम लोग पता नहीं क्यों रिलीजियस टॉपिक को इतना ला रहे हैं, किसी भी रिलीजन पर चलते हैं, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, हिंदुइज्म, सिखिज्म, सबको ले आओ, बुद्धिज़्म ले आओ। ये ड्रेस कोड कहाँ दिए हुए कि लड़की का ड्रेस कोड ये और लड़के का ये? मतलब मैं जानना चाहती हूँ, मतलब ये ज़रूर बताया होगा कि इतना कवर करें इतना ना करें, लेकिन मतलब शलवार कमीज़ और दुपट्टा लड़की का है, मतलब ये कहीं लिखा, मतलब मैं जानना चाह, लिटरली मेरी नॉलेज बढ़ाएं मुझे। अगर कोई ये देख रहा है तो मेरे इंस्टाग्राम पर या इस वीडियो के नीचे आकर या मुझसे कांटेक्ट करके मेरी नॉलेज प्लीज़ बढ़ाएं, क्योंकि मैंने कुरान शरीफ पढ़ा ज़रूर है बाईस दफ़ा, लेकिन मैं हाफिज़ नहीं हूँ, मैं बहुत सी चीज़ें नादान हूँ, नहीं समझ पा रही होंगी। आप मुझे समझाओ, मुझसे लड़ो नहीं। अगर मैं समझूंगी तो बदलूंगी ना। लड़ाई से क्या, सोशल वॉर से आज तक किसी को क्या हासिल हुआ? एक मिसाल देते हैं, सही गलत को छोड़ देते हैं, अली ज़फ़र और मीशा शफ़ी का केस सोशल मीडिया पर बड़ा वायरल हुआ, इधर से भी पावर लगी उधर से भी लगी। वो एंथम लिखता है, वो फिल्म्स कर रही है, लोग लड़ रहे हैं, वो दोनों जी रहे हैं। सोशल वॉर से क्या मिला मुझे बताओ? लीगल वॉर करो, तरीके की वॉर करो, वॉर करना ही क्यों, बैठ बैठ कर बात करो, मुज़ाकरात करो हमसे। मतलब इतनी खुली ऑफर दी है यार, बैठ जाओ, कुछ हमारी मान लो, कुछ हम आपकी मान लेते हैं, एक माशरे में रहना है, एक सोसाइटी बना लेते हैं, ख़त्म करो। एक और दूसरा, जाहिल लोग हैं, आप समझ रहे हैं कि आपकी जो इकॉनमी है उसमें कंट्रीब्यूशन जो है, आपकी इकॉनमी बड़ी डाउन हो रही है, पर फॉर्मल और इनफॉर्मल रेवेन्यू जनरेट जो हो रहा है वो इन जाहिलों को कौन समझाएगा? जो transgender फंक्शन कर रही है, डांस कर रही है, सेक्स वर्क कर रही है, वो आपका इनफॉर्मल रेवेन्यू जनरेट हो रहा है जो कि आपकी इकॉनमी को बूस्टअप नहीं कर रहा। यही चीज़ें आप जब transgender के राइट्स देकर उनको जॉब दोगे तो वो टैक्स पेयर भी बनेंगी और वो फॉर्मल इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करेंगी, जो कि रेवेन्यू आपका एक्चुअली मार्कअप में आएगा। तो ये जाहिलों को बोलो कि मुल्क को ऊपर ले जाने के लिए हमें हटाना नहीं है, हमें साथ मिलाना है, अगर ये इनके समझ आ जाए तो।
सारा, जब हम कम्युनिटी की बात करते हैं और काफ़ी तनकीद की जाती है जो गुरु चेला जो पूरा सिस्टम है और जो कल्चर है कि इसमें जो है इट्स वेरी अब्यूसिव और काफ़ी इसके अंदर जो है वो वायलेशंस होती हैं।
बिल्कुल सही है, मैंने कभी इनकार किया? मैं तो कह रही हूँ बिल्कुल सही बात है।
तो क्या इसको बदलना चाहिए?
और बदलना चाहिए और इसको एक सपोर्ट सिस्टम के तौर पर जिस तरह टीचर और स्टूडेंट का रिश्ता होता है उस तरह रखना चाहिए और इस सिस्टम में काफ़ी चीज़ों को ख़त्म करना पड़ेगा।
ये सिस्टम है क्या, ये कल्चर है क्या?
अच्छा, तो जो गुरु चेला सिस्टम, देखो सिस्टम जो है ना वो बेसिकली जवाब ये था कि टीचर और स्टूडेंट जिस तरह होता है, जैसे कोई ख्वाजा सरा है वो घर से निकल गया है या उसके घर वालों ने निकाल दिया या जो भी मसला था, ठीक है, तो वो एक सोशल नेटवर्क बना हुआ था कि तमाम ख्वाजा सरा जो थे वो ज़ाहिर है उनका आगे पीछे कोई नहीं था, उन्होंने बोला हम एक दूसरे से ही भाई बहन और ये सब लगा देते हैं। लेकिन जब ये सिस्टम बनना शुरू हुआ, ये अभी का थोड़ी कोई सिस्टम है, ये तो हिंदुस्तान बर्रे सग़ीर जब था उससे भी पहले के ये सिस्टम चले आ रहे हैं। ये कोई Pakistan का ख़ासी अपना सिस्टम नहीं है या इंडिया का सिस्टम नहीं या बांग्लादेश का सिस्टम नहीं है, तो नेपाल, श्रीलंका, पता नहीं कहाँ कहाँ का सिस्टम था। तो उन्होंने बोला कि जो उस वक्त है उन्होंने कहा कि हर कोई ज़ाहिर सी मैं हूँ, मैं एक transgender हूँ या hijra हूँ, ख्वाजा सरा हूँ, जो भी आपने कहना है, मैं आई, अब मेरे पाँच साल बाद कोई और आई, तो जाहिर सी बात है एज डिफरेंस के साथ साथ स्टेटस डिफरेंट भी हो गया। तो उन्होंने बोला कि अब क्योंकि मैं इसको सिखा रही हूँ वो चीज़ें जो मैंने सही हैं और इसको ये मुश्किलात ना सहनी पड़े, तो मैं इसकी टीचर हुई। टीचर को गुरु भी कहा जाता है और स्टूडेंट को चेला कहा जाता है। जब बर्रे सग़ीर था जिसमें उर्दू अपनी आ, मतलब समझ लो शाखें मजबूत कर रही थी, हिंदी कर चुकी थी, चाइना के अल्फाज मिक्स हो चुके थे, तो एक मजमूई तौर पर एक और ज़बान निकली जो फ़ारसी नहीं थी पर उसको फ़ारसी कहा गया, जो हमारी जो ख्वाजा सरा थे उन्होंने आपस में बात करने के लिए निकाली, तो वो बड़ी मिक्स लैंग्वेज है। उसके बाद फिर अब बोला गया कि क्या करें क्या करें, तो जब Pakistan और इंडिया अलग हो गए, ये सारी चीज़ें हुई, तो इस सिस्टम के अंदर वहाँ भी और यहाँ भी चेंजेस आए कि जो पहले आए हुए हैं, जो ऊपर हैं वो गुरु होंगे, उनके नीचे वाले चेले हैं, और जो उनके नीचे हैं वो उनके चेले हैं और ये गुरु हैं, गुरु दाद गुरु, मतलब वही सिस्टम घर वाला चल रहा है, बट नॉट ब्लड बाउंड नहीं है। लेकिन मिसयूज़ कहाँ नहीं है? क्या आप, आ, आपने नहीं सुना कि माँ बाप एक बच्चे को ज़्यादा प्यार करते हैं? किस घर पे नहीं है ये बात है? किसने नहीं सुना कि औलाद ने बूढ़े माँ बाप को निकाल दिया? तो इस सिस्टम में भी बहुत करप्शन है। ज़्यादातर एक तो ब्लड रिलेशनशिप भी नहीं था। चलो ब्लड में कोई बोलता है अरे यार तुम्हें शर्म आनी चाहिए, अपने सगे माँ बाप के साथ कर रहे हो ना, थोड़ी गैरत जाग जाती है, यार नहीं लोग क्या कहेंगे, यहाँ तो वो भी नहीं था। तो इस सिस्टम में जब transgender बूढ़ी होना शुरू हुई और यंग वाली आई, तो उन्होंने हमें बताया ही नहीं कि उन्होंने ये काम मजबूरी में शुरू किया। मतलब मुझे तो ये नहीं बताया गया, मुझे तो नहीं बताया गया कि भीख मांग रही जो हैं हम, ये मजबूरी है और एक दिन हमें छोड़ना है। मुझे नहीं बताया गया कि नाचना गलत नहीं है, पर ये जो प्लेटफॉर्म है ये गलत है और हमें कोई अगर जॉब मिलेगी तो ये छोड़ना है। ये गलतियाँ हमारे बड़ों से हुई हैं जो कि अब हम नहीं करना चाह रही हैं, और जब हमने ये गलतियाँ करना बंद की हैं तो ज़माने को इश्यू हो गया है। मतलब इनको ना हम वही अच्छी लग रही थी भीख मांगते हुए, शादियों में नाचते हुए और इनके बिस्तरों में। जब हमने आकर ऐवानों में बैठना शुरू किया, इनको तो आग लग गई। मतलब जैसे वो क्या इंडियन चुड़ैल बड़ी मशहूर है, मंजुलिका आ गई, <laughs> मतलब ऐसा लगता है मंजुलिका आ गई। तो ये सिस्टम ने भी फिर अब्यूसिव हुआ। सिस्टम ने बोला मैं बूढ़ी हो रही हूँ, ये मेरी चेला है, उनको बोला तुम्हें रहना है, तुम्हें मुझे पैसे देने पड़ेंगे। चेलों ने बोला गुरु बूढ़ी है इसको निकालो, मतलब दोनों तरफ से हुआ और सिस्टम मिस यूज़ हुआ। सिस्टम गलत नहीं है, सिस्टम को यूज़ करने वाले गलत हैं, जिसके अंदर मैं भी शामिल होती हूँ और मेरी तरह तमाम शामिल होते हैं। हम सब कहीं ना कहीं विक्टम भी रहे हैं और कहीं ना कहीं हमने लोगों को विक्टम भी किया है। इस बात को डिनाई नहीं करें, ठीक है। चौदह साल की उम्र में मुझे किसी ने आकर ये नहीं बताया कि फला सर्जरी सही थी या फला सही थी। जो उस वक्त मेरे साथ हुआ या जिस वक्त भी किसी के साथ हुआ वो गलत था। आपका फर्ज था बताना, चलो मेरे माँ बाप को पता नहीं था या समझे नहीं वो था, पर आप तो गुजरी थी इन सबसे, आपने भी तो नहीं बताया। तो मेरे साथ तो ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं खुद ख्वाजा सरा कम्युनिटी से हूँ और सब कुछ हूँ, पर मेरे साथ तो सबसे ज़्यादा जुल्म ही इस कम्युनिटी ने किया। मैं मर्द और औरत की आपके बारे में इतनी बातें बोली, पर यकीन जाने मेरे पर सबसे कम जुल्म मर्द और औरत ने किया।
मेरे से सबसे ज़्यादा जुल्म ख्वाजा सरा ने किया और इस पर कोई दो राय नहीं है। और इसलिए बता रही हूँ कि अच्छे बुरे हर जगह होते हैं यार। अगर हम सिर्फ अच्छे होते ना तो हम कुछ अलग होते, सिर्फ बुरे होते तो हम अलग होते। हम आपकी तरह हैं इसलिए हम अच्छे और बुरे हैं, तो ये तो वो नेचुरल बात है।
तो सारा बेसिकली जो हम आ, गुरु चेला कल्चर की बात कर रहे हैं, अगर हम दूसरे एंड पे देखें तो प्रोटेक्शन भी तो वही देता है,
बिल्कुल, मैं ज़िंदा ही उस सिस्टम की वजह से हूँ।
क्योंकि वंस एक बच्चा जिसको फैमिली एक्सेप्ट नहीं करती, जिसको सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती, जिसको मुल्क एक्सेप्ट नहीं करता, तो उसको जो सेफ स्पेस है वो फिर इसी डेरे पे आके मिलता है ना।
बिल्कुल मिलती है और मैं बड़ी खुशकिस्मत हूँ कि मेरे जो गुरु हैं, मतलब डिफरेंट गुरु मेरे रहे, वो किसी अलग पॉडकास्ट या शो में तो मैं समझाऊंगी कि क्या क्या होता है, लेकिन मतलब ज़्यादातर मेरे जो रहे वो बड़े अच्छे रहे, बड़ा सपोर्ट था उनसे। मेरी जैसे बात हुई, मैंने उनसे बोला गुरुजी मैंने पढ़ना चाहती हूँ मैं, तो देखिए उनके पास वो था जो उन्होंने मुझे ऑफ़र किया, जो उनके पास था, भीख मांग लो, नाच लो या हम बिस्तरी कर लो किसी के साथ, यही है ना, और तो कोई रास्ता है ही नहीं ना, इसको घुमा फिरा कर क्या बात करना। तो उन्होंने बोला बेटा ये तीन रास्ते हैं, क्या करना है। चौथा रास्ता तो, तो ना उनके पास बेचारी के पास था ना ऑप्शन में था। मैंने डांस फंक्शन चूज़ किए। जब दो तीन साल बाद गुजर गए तो मैंने बोला मैं पढ़ना चाहती हूँ, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना चाहती हूँ। उन्होंने बोला ठीक है बेटा पढ़ो, कोई मसला नहीं है, पर रात को फंक्शन के लिए जब हो तुमने मुझे दरवाजे पर तैयार मिलना है। तो मैं रात को साढ़े नौ दस बजे गेट पर लहंगा पहनकर खड़ी होती थी, गुरु के फंक्शन पर जाना है क्योंकि उनको भी पैसे मिलेंगे मुझे भी मिलेंगे। सुबह आकर मैं यूनिवर्सिटी चली जाती थी और यूनिवर्सिटी से आकर मैं सोती थी पाँच छः घंटे और फिर जाती थी।
और आपको जो पैसे मिलते थे एस एन चेला या स्टूडेंट, उसमें गुरु का भी हिस्सा होता है।
हाँ ये तो था, वो मुझे कब मिलते थे, मतलब जो सच था मैंने वो भी बोला, जो झूठ है वो बोलते हैं वो भी, हाँ मेरा सेवेंटी परसेंट बोले जाते थे, ये भी सच है। जब थोड़ी समझदार हुई तो समझ आया कि मिसयूज़ हो रही हूँ, मतलब in the sense of finance. और फिर फिफ्टी फिफ्टी पर बात आई, फिर सेवेंटी थर्टी पर बात आई, मैं सेवेंटी वो थर्टी।
अच्छा, सही।
तो आ, मतलब मुझे बस ये थोड़ा फाइनेंशियल अब्यूज़ लगा और दूसरा बेचना, जो human trafficking, local human trafficking हो रही है विद इन सिस्टम, जैसे मशहूर हूँ Sarah gill हूँ, ठीक है, मेरे साथ हुआ ये, मेरा रिजल्ट रिजल्ट आया तो जाहिर सी बात है मैं पैन Pakistan फेमस हो गई, वर्ल्ड फेमस हो गई, आर्टिकल न्यूज़ ये वो, तो किसी एक मूरत की मुझसे नहीं बनती थी, उसने मेरी गुरु को फ़ोन किया, मुझे बोला कि आप ना सारा को ना मुझे बेच दो, वैसे भी ये खुसरों में कहाँ, मतलब वर्ड यूज़ कर रही हूँ, खुसरों में कहाँ आती जाती है, इन द सेंस ना इसने आप फंक्शन करने, ना इसने भीख मांगने, आपके किस काम की है, ये तो अब जॉब कर देगी, तो ऐसा करो आप इसको मुझे बेच दो, अठारह लाख बीस लाख की पैसों की बात करके।
सो बेसिकली एक गुरु जो है वो दूसरे गुरु को अपना चेला या स्टूडेंट है वो बेच सकता है।
बेच सकता है, बेच सकता है, ये गलत है, ये है जड़ इस सिस्टम के करप्ट होने की।
हम्म।
तो मैं तो बड़ी एम्पावर्ड हो गई थी, मैंने बोला तुम लोग करो मेरे ऊपर, मैं पुलिस लेकर पहुंचूंगी। हिम्मत नहीं, उनका सांस नहीं आया दूसरा क्या बोले कि हम करना है, फ़ोन बंद हो, आज के दिन तक बात मेरे बारे में बात नहीं होती है। मेरी जो दूसरी गुरु हैं वो भी सपोर्ट पे खड़ी हुई, क्योंकि इंसान दो लोगों का भी एक साथ चेला हो सकता है। It doesn't mean कि आप एक ही के चेला हो। जैसे अब मैं लाहौर में एक ही चेला हूँ, मैं कराची में अलग ही चेला होंगी, क्योंकि ये लोग अलग जगह पे रहते हैं, मोबाइल कम्युनिटी है, तो ये डायमेंशंस बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, आपको मैंने सिंपली बताया है। तो सिस्टम के बेनिफिट्स हैं, सिस्टम को रहना चाहिए, पर सिस्टम में ह्यूमन ट्रैफिकिंग बंद होनी चाहिए। सिस्टम में ये बात आनी चाहिए कि एक भीख मांगना इलीगल है, हमें ऑल्टरनेटिव वेज जब तक नहीं मिल रहे हैं तब तक हम कर रहे हैं, और हमारी डिमांड गवर्नमेंट से जॉब्स और स्किल्स की होनी चाहिए। सिस्टम में यह बात होनी चाहिए कि आर्ट को आर्ट की तरह लिया जाए, ना कि ईजी वे ऑफ अर्निंग समझ कर आया जाए, क्योंकि मुझ जैसी मासूम जानें बर्बाद हुई हैं, हमें धोखा देकर लाया गया है। ये एक ट्रैप था, ये कोई इजी वे ऑफ अर्निंग नहीं है, ये one of the most difficult way of earning है। प्लीज़ अपने बच्चों को संभालें, अपने चेलों को संभालें, उन्हें समझाएं बेटा ऑप्शन नहीं है इसलिए कर रहे हैं, हमारे पास नहीं, जिस दिन तुम्हारे पास ऑप्शन आए ना तुम छोड़ देना। ये तरबियत करें, ये चाहती हूँ मैं बस।
और अगर ये सोसाइटी में या पेरेंट्स की तरफ से ये एक्सेप्टेंस आ जाए तो शायद उस बच्चे को आ, जो है वो मूव करना ही ना पड़े उस सिस्टम में।
देखो पेरेंट्स के में एक्सेप्टेंस आने पर मैंने बात भी की है, मैं तो उस कवानीन के भी हक़ में थी जिसमें पेरेंट्स अगर निकाल दें तो उन पर हो, लेकिन अब मैं नहीं समझती कि पेरेंट्स को सज़ा मिलनी चाहिए या इस कानून का होना चाहिए। मेरे ख़्याल से मैं कानून ये होना चाहिए कि अगर बच्चे को आप 18 साल से पहले अपने साथ नहीं रखना चाहते हैं तो आपको उसकी अपब्रिंगिंग के इतना पैसे देना पड़ेंगे, और इस तरह चाइल्ड सेंटर्स होने चाहिए जहाँ बच्चे स्कूल जा सकें, रह सकें, उनको तहफ़्फ़ुज़ मिल सके और जिन्स की बुनियाद पर तफरीक ना हो। लेकिन क्यों, और ये वजह क्यों है कि माँ बाप को मैं बोलती हूँ कि एक्शन नहीं लेना चाहिए, शायद मैं समझदार हो गई वो इसलिए। देखें माँ बाप को क्या बोलोगे, जिस माशरे में है ही नहीं एक एग्जिस्ट करता लोगों की नज़र में, वो बेचारे माँ बाप जिनके घर एक hijra पैदा हो गया है, जिनके घर एक hijra रह रहा है, जिनके घर एक ख्वाजा सरा, जिनके घर एक transgender है, वो क्या करें? वो अपनी बेटी का रिश्ता कहाँ देंगे? उनके भाई से कौन शादी करेगा? उनके घर पे लोग, मेरे घर वालों के साथ हुआ है, घर में आना जाना बंद, ख़ानदान में आना जाना बंद। मैंने बहुत डील किया है, मैंने संभाला अपने आप को।
मैंने बहुत संभाला है।
ये मेंटल ट्रॉमा जो है ना, सिर्फ मुझे नहीं हुआ है मेरे घर से जाने का, मेरे माँ बाप को भी हुआ है जो ख़ानदान वालों ने उनके साथ किया, जब सोसाइटी ने उन्हें बोला।
तो मैं भी उतनी ही शिकार हुई जितने मेरे माँ बाप हुए। हाँ, मेरा गुस्सा उन पर निकला। ऑनर किलिंग बहुत ज़्यादा थी, नहीं होनी चाहिए थी, पर फिर still I I feel it कि पेरेंट्स के लिए भी बहुत मुश्किल है उस माशरे में सरवाइव करना जहाँ हमारी जगह ही नहीं।
तो आई मीन के पेरेंट्स की तरफ अगर ये एक्सेप्टेंस आ जाए, सोसाइटी में एक्सेप्टेंस आ जाए, तो चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती हैं।
एक्सेप्टेंस से ज़्यादा पेरेंट्स पढ़े लिखे हो जाए ना तो एक्सेप्टेंस आएगी। पेरेंट्स को ऊपर आप कोई भी कानून बना दो, कुछ भी कर दो, ये और डैमेज करेगा हमारे रिलेशनशिप्स को। पेरेंट्स बोलेंगे मतलब क्या मनहूस को बेयर करना पड़ रहा है, ज़लालत है, और हमें कुत्ते की तरह रखेंगे फिर। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए, हम उनके औलाद हैं। आप माँ बाप को, आप ख़ास तौर पे लड़कियों को पढ़ाओ, माँ पढ़ी लिखी होगी तो बच्चे महफूज रहेंगे। मैं सिर्फ ये कहूँगी इस पेरेंट्स वाली बात पर।
अच्छा सारा, जब you are doctor now, M B B S doctor हो और विद इन कम्युनिटी, आई मीन कि जिस तरह तुम आई और तुमने अचीव किया और सब कुछ किया, and now you are very well informed, you are very well informed specifically अगर हम हेल्थ वाला उसका एस्पेक्ट लें तो ये वाले जो आ, हम सुना करते थे, शायद अभी भी होते हैं, जो एस्पेक्ट्स हैं निरबान या कास्ट्रेशन, ये ये क्या था, कितना नुकसानदेह है, इज़ इट स्टिल हैपनिंग, ये प्रैक्टिस अभी भी हो रही है?
फर्स्ट ऑफ ऑल पहला answer yes still happening. Second of all कितना नुकसानदेह है, बहुत नुकसानदेह। और थर्ड कि ये क्यों हो रहा है, इसका तो मेरे पास भी जवाब नहीं है। देखिए, एक हेल्थ है सेक्सुअल हेल्थ। जब आप एस आर एच आर पर काम करते हो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हेल्थ पर काम करते हो, मैन पर काम करते हो, वुमेन पर काम करते हो, आपने एक जेंडर ही छोड़ दिया है, उनकी सेक्सुअल हेल्थ ही आपने छोड़ दी है, खैर वो छोड़ दिया आपने। उसके बाद क्वैक्स जो होते हैं उनके, जैसे दंदान साज, आप चले जाएं सदर में आपको चीनी दंदान साज बड़े मिल जाएंगे क्वैक्स। तो देखिए अब एक डेंटिस्ट भी बैठा हुआ है, एक दंदान साज बैठा हुआ है। लोग दंदान साज जो क्वैक है उसके पास क्यों जा रहे हैं? पैसे कम ले रहा है, इजी टू अप्रोच है, कम्युनिकेशन स्किल्स नॉर्मल हैं, उसी लैंग्वेज में बात कर रहे हैं। यहाँ क्यों नहीं जा रहे हैं? महंगा है, एक्सेस ही नहीं है, पहली बात तो महंगा बहुत है, इंग्लिश बोलता है समझ ही नहीं आता, मतलब मेरे पास वहाँ जाने के कपड़े भी नहीं हैं। तो यही हमारे साथ भी है। जब देखें बहुत सारे इश्यूज होते हैं, मुझे बहुत से याद, मेरी एक फ्रेंड थी और उसको प्रोस्टेट, मतलब मेरी दो फ्रेंड्स थी वैसे, लेकिन बहुत करीबी थी। तो मेरी एक फ्रेंड ब्लड कैंसर से डेथ हुई और एक और मेरी फ्रेंड थी जिसको ना मतलब शी इज़ अलाइव माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है।
उसको ना प्रोस्टेट कैंसर हुआ, ठीक है। तो डॉक्टर ने बोला कि अच्छा, उसके जो अंदर इश्यूज थे वो अलग थे, पर उसके जो जेनाइटल्स थे नीचे से वो लुक वाइज मेल वाइज थे, यानी टेस्टिकल्स थे उसके। पर अब देखिए इंटरसेक्स, transgender, ये सारी बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, बहुत कुछ है जो समझ रहे हैं ना कि एक डेफिनेशन उसको कवर नहीं कर सकती। खैर उसके जो भी इशू था वो उसके पेनिस के अंदर था, उसके टेस्टिकल्स में इशू नहीं था, या एक में था एक में नहीं था, ऐसा सीन था। प्रोस्टेट कैंसर हुआ तो उसमें डॉक्टर ने क्या बोला, आपके टेस्टिकल रिमूव करने पड़ेंगे। तो प्रोस्टेट कैंसर के अंदर कास्ट्रेशन को तुम लीगल करार दे रहे हो और वहीं तुम कह रहे हो कास्ट्रेशन इज इलीगल। मतलब वो हेल्थ बचाने के लिए करवा रहे हैं ना। मर्द हजरात भी अगर प्रोस्टेट कैंसर है उनका इलाज टेस्टिकल रिमूवल है। इलाज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि वो एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें, वो ज़िंदा रह सकें। इसी तरह हमारी Transgenders, हम लोग मर जाएंगी अगर हम शीशे में वो देखना शुरू कर दें जो आप हम में देखते हैं।
जान बचा सकें।
हम वो नहीं हैं। आपकी दुनिया हमारी टांगों के बीच में ही रह गई है, पर हमारी दुनिया हमारी टांगों के बीच में नहीं, यहाँ पर है। तो यही फ़र्क है कि जब हम लोगों ने अपने आप को खूबसूरत करने के लिए जो कुछ चीज़ों का सहारा लिया जो कि माशरे ने की नीड थी, हमें क्या आप लोग स्टैंडर्ड ख़त्म कर दे ब्यूटी के, खूबसूरत भी बद नहीं है, बदसूरत भी नहीं है, सब ख़त्म कर दो, कोई अगली नहीं, कोई ब्यूटीफुल नहीं, ख़त्म हो जाएंगी सारी चीज़ें। आपने ही बोला है गोरी चमड़ी खूबसूरत है, काली चमड़ी बदसूरत है। आप ही ने बोला है कि ये साइज़ है तो आइडियल फिगर साइज़ है, ये साइज़ है तो फैट है, तो हम तो वही फॉलो कर रही हैं। तो मसला हमारा नहीं है, मसला आपके, हम सबके जहनियत का है। जिस दिन ये बाइसनेस, जिस दिन ये स्टैंडर्ड्स ख़त्म होंगे, उस दिन चीज़ें ख़त्म होंगी। वरना तो आप एक और बॉक्स, अभी था मेल फीमेल transgender, अब है मेल फीमेल इंटरसेक्स transgender, कुछ दिनों में आएगा male female intersex transgender non reproductive male non reproductive female. मतलब क्या कर रहे हो? Box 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 box, sir तमाशा बनाया हुआ है, लिटरली सिर्फ तमाशा है, कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है। हर लॉ एक इंसान के लिए बनाओ। We are human being and give everyone basic human rights. ख़त्म करो।
सो बेसिकली अगर हम इस पे कास्ट्रेशन पे आएँ या निर्बान पे आएँ, और हम तो सुनते हैं ना कि जिस तरह सुना कि हाँ मतलब कि ये प्रैक्टिस होती थी कि किस तरह जो है वो काट दिया, टोका इस्तेमाल किया, ये किया, वो किया, वो क्या है, क्या ये प्रोसेस है क्या है?
मैं तो देखा है। हाँ देखो, बहुत ज़्यादा ना कभी कभी बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें होती थी जो कि ना पेनफुल होती थी एक transgender के लिए। मतलब उसके ब्रेस्ट होते थे और नीचे जो है टेस्टिकल नहीं है, लेट्स सपोज एक मिसाल दे रही हूँ आपको, पेनिस है या पेनिस नहीं टेस्टिकल्स है या दोनों चीज़ है, और भी कोई ऐसी चीज़ है या हार्मोनल उसका ऐसा डिसबैलेंस है। तो देखो एक ये चीज़ है, लेट्स सपोज मैं एक चीज़ मिसाल दूँ, ये क्या है, ये गिफ्ट है लेट्स सपोज, इसके अंदर का जो मटेरियल है वो अंदर है, ये बाहर का है। अब ये गिफ्ट मैं तुम्हें दे रही हूँ, मुझे लगा नहीं, तुमने कहा नहीं मुझे गिफ्ट पसंद नहीं आया ये वो, तुमने तो खोला ही नहीं, तुमने ऊपर से देखा है, तो अब मैंने तुम्हें यही गिफ्ट वापस करना है, मैं क्या करूँगी? मेरे लिए बॉक्स को खोले बगैर क्या गिफ्ट निकालना आसान है? बॉक्स ने तो खुलना है ना, इससे अच्छा मैं गिफ्ट का कवर चेंज कर देती हूँ ना। तो मेरी रूह को तुम नहीं बदल सकते हो, मैं जिस्म को रूह के साथ कर सकती हूँ पर रूह को जिस्म के साथ नहीं कर सकती। तो ये सोचो कि मेरी जो रूह है, मैं अगर अपने आप को औरत बोलती हूँ, मानती हूँ, मेरी रूह ही जनाना है, तो तुम्हारे मेल कवर से मुझे कुछ फ़ायदा हासिल नहीं है, मैं पछताऊंगी। मुझे जहाँ तुमने एक्सेप्ट किया, मैंने एक साल में एमबीबीएस ख़त्म किया, मैं डिस्टिंक्शन के साथ पास हो गई एक साल के अंदर, जो मेरा अटका हुआ था। तो दैट शोज थिंग्स के कास्ट्रेशन, ऑपरेशन जो कुछ है ना, वो इतनी मजबूरी में करवाए जा रहे हैं क्योंकि कोई डॉक्टर हमें देखना नहीं चाहता। आज आप चले जाएं, बड़े अस्पताल चले जाएं, आगा खान चले जाएं, ज़ियाउद्दीन चले जाएं, आप साउथ सिटी चले जाएं, आप जाकर कोई transgender चली जाए कि मुझे मेरी ये ऑपरेट करवाना है या वो ऑपरेट करना है, लीगल और इलीगल तो बड़ी बात की बात आ जाती है ना भाई साहब। लीगल तो खैर फीमेल्स के सिलिकॉन्स कराना क्या ब्रेस्ट में लीगल है? उस पर तो डिबेट नहीं हुई। क्या एबॉर्शन कराने के ऊपर बड़ी डिबेटें जो हुई, लेकिन हुआ ना, होते हैं या नहीं होते? कहाँ नहीं हो रहे एबॉर्शन? क्या आपकी काम वाली ने आपसे नहीं पूछा मैं फिर से छठी दफ़ा माँ बनने वाली हूँ, मैं क्या करूँ? हो रहा है ना, सिर्फ हमारे ऊपर ही आकर ख़त्म हो गया ये इनका इलीगल और लीगल चीज़।
और यहाँ पे जब आता है कि जब कोई ख्वाजा सरा जाता है कि मुझे सिलिकॉन ऐड करवाने हैं तो उसे कोई ऑप्शन मिलती नहीं है और वो फिर इलीगली किसी छोटे क्लिनिक में किसी ऐसी जगह पे जाता है जहाँ पे अक्सर ये होता है कि जो है वो अपनी जान से भी जाते हैं।
हाँ, जैसे वॉशरूम है ना, इस तरह के क्लिनिक होंगे, एक स्ट्रेचर पड़ा होगा, ऑपरेट होगा। जैसे सिलिकॉन की बात करें, लड़कियां भी कराती हैं, transgender भी कराते हैं, और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। मेरी बहुत सी फ्रेंड्स हैं जिनके साइज़ थर्टी टू थे, थर्टी फोर थे, उनको वो हैप्पी नहीं थी, उन्होंने इंक्रीज़ करा लिए, तो व्हाट्स अ बिग डील, उनका अपना ज़ाती फील है, मैं कुछ नहीं। खैर, तो ऑपरेशन जो है ना, डॉक्टर पहले तो बात आप कह रहे हो ना कि छोटी जगह पर करते ज़रूर हैं, लेकिन वही ऑपरेशन जो फीमेल से वो ले रहे हैं दो लाख, हमसे लेंगे पाँच लाख। उनका करेंगे वीआईपी रूम में, हमारा करेंगे ये वॉशरूम जैसे रूम में। उनको दो दिन का स्टे मिलेगा, हमें ऑपरेशन के पाँच घंटे बाद भेज देंगे। मतलब फिर हम कहाँ से
तो ऐसा क्यों है? I mean is it illegal और व्हाट?
नहीं, उन लोगों को लगता है कि इलीगल है ना। अब जैसे उनको लगता है अल्लाह ये बात बाहर निकल गई, मतलब मुझे लगता है कि अभी तो हेल्थ सेक्टर ने बहुत इम्प्रूव किया है। कुछ अरसे पहले, दो तीन साल पहले तक तो अगर किसी ख्वाजा सरा को मोशन हुए हैं, उल्टी हुई है, डायरिया हुआ है, उसको कुछ भी हुआ है, अस्पताल जा रहा है, तो उन्होंने अल्लाह, डॉक्टर्स भी बोलते होंगे हाँ किसी ने हमें इसके साथ देख लिया तो क्या सोचेंगे।
मतलब ये तो बात ही नहीं है। हेल्थ एक्सेस जो राइट्स हैं वो है ही नहीं transgender community को, अब मिलना शुरू हुए हैं। मैं अप्रिशिएट करती हूँ इस बार जिन्ना हॉस्पिटल को, जिन्होंने अब ख्वाजा सराओं की हेल्थ को बहुत सीरियस लेना शुरू किया है। बहुत सी रिसर्चेज हो रही हैं, सिस्टम में चेंज आ रहा है, लेकिन इतना स्लो है कि मुझे लगता है मैं क्या, मेरे बाद की जनरेशन भी मर जाएगी जब ये चेंज आएगा।
और डू यू थिंक कि ये पॉजिटिव साइड पे जो है ये चेंज आ रहा है, वो एक्सेप्टेंस आ रही है?
यार क्लोज डोर्स में यस, जब डोर ओपन होते हैं नो। बंद कमरों में हर कोई हमारा दोस्त है, जो हमें गाली भी दे रहा है ना न्यूज़ पे आकर, वो बंद कमरों में कहता है अरे वो मुझे मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, आपसे बात हो गई, अब नहीं होगा। अगले दिन मैं टीवी ऑन करती हूँ, वो बंदा फिर हमारी कम्युनिटी को गाली दे रहा होता है, मैं बैठी हूँ देख रही होती हूँ। ये है सिनेरियो और कुछ भी नहीं। व्यूअरशिप हमारे से चल रही है आपके पेजेस की, क्या रह गया? ट्रोल कर रहे हो आप transgender transgender. अरे देख ली भाई वीडियो तुम्हारी, एक बंदे ने तो कितनी दफ़ा दिखाओगे, पूरा पेज ही हम पर भरा पड़ा है। तुम्हारे चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार इंस्टाग्राम के फॉलोअर्स ही हमारे ऊपर है। हमारे नाम पर ही रोटी खा रहे हो और हमें ही गालियां दे रहे हो, तो हमें बाइकआउट करो ना, हमारी प्रोफाइल से मत आओ, हमें व्यूअरशिप मत दो, हमें प्रोग्राम से मत बुलाओ, हमें बाइकआउट कर दो। पर वो तुम करोगे नहीं ना, फिर खाओगे कैसे? बाइकआउट नहीं करोगे हमें, सिर्फ बोलोगे लोग बाइकआउट करें। खुद तो ऐड हो, हमें फॉलो भी करते हो, हमें कमेंट भी करते हो, उल्टा सीधा ही सही कमेंट भी करते हो। तो ये बस हो गया तमाशा। लोग भी समझदार हैं, अब लोग हंस रहे हैं लिटरली। लोग बोलते हैं यार इतना तमाशा इन लोगों ने किया, दो तीन पेजेस है उन्होंने बड़ा तमाशा किया। बोलते हैं मतलब खा भी तो तुम लोगों के ऊपर रहे और कोई बात ही नहीं उनके लिए करने के लिए, तो क्या कह सकते हैं। कोई बात नहीं समझ आएगी ना, ये इस्लाम का कार्ड ला कर रख देंगे। अब इंसान वहाँ कुछ कह ही नहीं सकता। नाउज़ुबिल्लाह मेरे मुंह से कुछ ऐसी बात निकल गई जिसका इन्होंने अलग रुख दिखा कर दुनिया को मुझे मार दिया, मैं क्या कर लूँगी? क्या कर लिया किसी ने आज तक? किस किसी आसमा जहांगीर गई, सलमान तासीर गया, कितने गए? तो मैं तो एक ख्वाजा सरा हूँ, मैं, मैं, मैं गई तो किसी को फ़र्क वैसे भी नहीं पड़ेगा।
So why Sara is so frustrated till now?
I am not frustrated, I feel,
I feel that, क्योंकि मुझे लगता है कि जब से मैं जानता हूँ इट्स अबाउट टेन ईयर्स, शायद ज़्यादा हो गए, लेकिन व्हाट आई फील कि आई मीन डॉक्टर बन गई, एक्सेप्टेंस आ गई, रिकग्निशन मिल गई, बट स्टिल आई थिंक कि शायद वो बिहेवियर्स उसी तरह हैं।
मैं एक बात कहूँगी, इस मुल्क में एक transgender जो है ना, वो पैरों पर खड़ी भी हो जाए, वो डॉक्टर भी बन जाए, वो डिस्टिंक्शंस ले आए, वो जिन्ना के अंदर एमरजेंसी में लोगों की गोलियां निकाल कर सर्विस प्रोवाइड कर रही हो, गन शॉट के पेशेंट डील कर रही हो, पॉइजन के पेशेंट डील कर रही हो, वो बड़े बड़े ब्रांड के एम्बेसडर बन जाए, वो कमर्शियल्स कर ले, वो एड्स कर ले, पर उसकी ना एक्चुअली कोई वैल्यू नहीं है इस मुल्क में ना, उसकी कोई हैसियत नहीं है।
क्या वजह है?
मैं फ्रस्ट्रेटेड इस बात से हूँ कि मतलब टीवी पे बुला कर बिठाने के लिए हम लोगों से बड़ी बात की जाती है, पर जहाँ शो ख़त्म हम ख़त्म। मैं फ्रस्ट्रेटेड इस बात से हूँ कि मेरा इतना कुछ कर लेना भी इस माशरे के लिए इनफ नहीं था। मुझे नहीं समझ आती कि क्यों इनफ नहीं है। मुझे नहीं समझ आती कि वो लोग जिन्हें मैं कॉल करती हूँ कि हमारा ये मसला हो गया, आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये मसला हो गया, ये कर रहे हैं, तो वो सिर्फ वहीं पर आती हैं जहाँ उनको अपनी फुटेज पीआर मिलती है। वो हमारा मसला शेयर नहीं करते। मुझे बहुत सी ऐसी चीज़ें मैं मतलब I don't like, मुझे एक और एक होता है नेगेटिव, एक तो डिस्क्रिमिनेशन है, एक होता है पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन। मतलब एक पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन को आप इस तरह लेके जाओगे कि चीज़ कह तो अच्छी रही हो लेकिन है डिस्क्रिमिनेटरी। मुझे कितनी मूवी से ये बोलकर निकाल दिया गया कि आप लड़की लिखती हो, हमें transgender चाहिए। मतलब transgender कैसे लगते हैं यार? मैं transgender हूँ और तुम मुझे बोल रहे हो मैं transgender लगती नहीं हूँ। इस, इस, ये डेफिनेशन मुझे कोई समझा दो, transgender कैसे लगते हैं ये बता दो हमें, हम वैसे लग जाते हैं। मैं फ्रस्ट्रेटेड इस बात से हूँ कि मतलब पूरे मुल्क ने मुझे जहाँ इतना प्यार किया, वहाँ तीन चार लोगों की वजह से तीन चार लोगों ने मिलकर पूरी कम्युनिटी के ख़िलाफ़ वो कैंपेन चलाई कि हम लोगों का जीना मुश्किल हुआ है।
अच्छा, वैसे ये जो लगने वाली बात है उसकी वजह ये भी है ना कि हमने स्टीरियोटाइप क्रिएट कर दिया ना। अब स्टीरियोटाइप क्या है जी कि जो आपको transgender या ख्वाजा सरा है वो किसी सिग्नल पे भीख,
क्यों क्रिएट हुआ है जवान? इन लोगों को तो कहना है कि हम एग्जिस्ट ही नहीं करते ना, मर्द और औरत होते हैं, फिर स्टीरियोटाइप कहाँ से आ गया? ये हिपोक्रेसी आप देखो।
उनको तो वो लगता है, उनको वो भीख मांगता हुआ जो है वो दिखता है, या उनको।
नहीं, अभी मैं सबसे रोल मना कर रही हूँ और सबको बोल रही हूँ कि नहीं यार मुझे लीड, मेन लीड नहीं तो सपोर्टिंग लीड चाहिए, सेकंड लीड चाहिए। मतलब नहीं, उनको चाहिए कि मुझे वही रोल कि मैं ताली पीट रही हूँ, चुटिया मैंने बांधी हुई है, बोलूँ हाय हाय गुरु, नहीं बोलना है मुझे, मैं हाय डैड हाय मॉम करना चाहती हूँ। तो मतलब ये सोसाइटी कब बढ़ेगी आगे, मैं इसलिए फ्रस्ट्रेटेड हूँ। मैं फ्रस्ट्रेटेड इसलिए मुझे लगा था बड़ा मैजिक हो जाएगा, मैजिक मेरे लिए तो हुआ लेकिन मेरे जैसों के लिए नहीं हुआ। मतलब आपने सिर्फ एक सारा सेव की है, वो भी सेफ नहीं है वैसे, लेकिन फ़िलहाल के लिए आप कहने चाहो तो एक सारा सेव हुई, वो भी आपने नहीं सेव की। उसने कश्ती में एमबीबीएस का चप्पू भी चलाया, साथ में हाउस जॉब का चप्पू चलाया, साथ में शराफत का चप्पू चलाया, साथ में पूरे कपड़े पहनने का चप्पू चलाया, तब जाकर वो थोड़ी महफूज हुई है। आज मैं अपनी टी शर्ट या अपनी मर्जी के कपड़े उतार कर पहन लूँ या जो कर लूँ, आपने मुझे गालियाँ देना है, आपने बयान दे देना है, इसे संसार कर दो पत्थर मार मार कर। मेरी आज़ादी तो है ही नहीं। मैं क्या चाहती हूँ, सी व्यू पर अपना नॉर्मल सा ड्रेस नी का पहन कर बैठ कर कोकोनट वाटर पीना चाहती हूँ। ये आपको डेंजर लगता है आपकी सोसाइटी के लिए, आपकी फैमिली यूनिट्स के लिए। फैमिली यूनिट्स क्या हैं मुझे समझाओ ना।
क्या वो घर जिसमें दो औरतें रह रही हैं, जो बहनें हैं और उनकी बेटी है और घर पे मर्द नहीं, क्या वो फैमिली नहीं है? या वो दो लड़के जो बैचलर्स रह रहे हैं और उनका आगे पीछे कोई नहीं है, कि उनको हम क्या बोलेंगे? जो दो भाई साथ रह रहे हैं, क्या वो फैमिली नहीं है? फैमिली वो होती है जिसको हम फैमिली बनाते हैं, जिसको हम फैमिली समझते हैं। इसके अलावा तो कोई फैमिली नहीं है। मुझे ये मुल्क फैमिली लगता है, मुझे इसका हर सिटीज़न फैमिली लगता है। आप बदलना चाहते हो उस चीज़ को बदलो, मेरी सोच तो नहीं बदल सकती है। आप मुझे गाली भी दोगे पर मैं आपको पसंद करती हूँ। आप मुझे बोलोगे कुछ भी पर मैं मुल्क से नहीं भागी। आप देखो मेरे पास क्या नहीं है, मेरे पास फेम था, मेरे पास वीज़ा था, मेरे पास कॉन्फ्रेंसेस थी, मैं नहीं भाग रही हूँ। लोगों ने बोला क्या कर रही है बैठी हुई यहाँ पर, पर मुझे यहाँ ये बदलना है, मैं वो बदलूंगी। आप गाली देते जाओ, मैं ताली बजाती जाऊंगी।
लेकिन अभी अगर हम देखते हैं कि मूरत मार्च हो रहा है, औरत मार्च हो रहा है, उसके अंदर जो है वो एक ट्रांस रिप्रेजेंटेशन है, और तो मतलब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है इससे?
कैसी है ये भी तो एक सवाल है। देखें, मैं किसी भी मार्च का नाम नहीं लेना चाहूँगी, पर मुझे लगता है कि जब मैं एक उनमें से एक मार्च में थी, आ, नाम नहीं ले रही खैर, क्योंकि वो बहुत पर्सनल हो जाता है। तो मैं जब गई वहाँ पर तो मुझे, मैंने तुम्हारा भी क्लिप देखा, तुमने सियासी और गैर सियासी पर एक क्लिप शेयर किया, उसका जवाब मैं तुम्हें देती हूँ अभी। तो उसमें था ये सियासी मार्च है, सियासी मार्च है, तो मुझे नहीं मालूम था, वरना मैं नहीं जाती। मैं चली गई और वो जस्ट जो, जो लीड कर रही थी, तो ज़ाहिर है जब एक लीड जो मार्च को लीड कर रही हैं, अगर उनका ही ताल्लुक़ किसी सियासी पार्टी से है और उस मार्च को मैं सियासी मार्च बोल दूँ, तो वो फिर उस पार्टी की मार्च हो गई है, वो फिर आपकी नहीं रही, आपकी राइट्स की नहीं रही। तो उसमें काफ़ी ऐसी चीज़ें बहुत सी जगह होती हैं, हर जगह होती हैं, शायद मुझे सही नहीं लगी, लोगों को सही लगी हूँ, पर मेरे नज़रिए के मुताबिक कुछ चीज़ें ऐसी हुई जो कि ज़रा एक्सट्रीम हो गई। जब हम एक्सट्रीमिज़म की बात करते हैं ना, तो हम लोगों की नहीं, हमें अपनी भी बात करनी चाहिए कि हम कितने एक्सट्रीम हो जाते हैं। Transgenders जो हैं, हम जो मतलब देखें, मेरा डिप्रेशन या मेरी फ्रस्ट्रेशन है, मैं चिल्ला हो रही हूँ पुलिस स्टेशन पर, ये सही तो नहीं है ना, है तो गलत। मुझे तरीके से बात करनी चाहिए, मुझे तमीज़ से करनी चाहिए। समटाइम मैं फट सकती हूँ, पर इसको मैं जस्टिफाई नहीं कर सकती हूँ। तो इन मार्चेस से इम्पैक्ट ज़रूर आया है, पर जितना इम्पैक्ट मुझे लगता है कि गैर सियासी होने से आता ना, वो उस मार्च को सियासी करने से नहीं आया, क्योंकि आपने उसको एक अलग ही रुख दे देते हो चीज़ों को। और जो तुम कह रहे हो कि हर चीज़ तुम्हारे क्लिप था सियासी और गैर सियासी होती, नहीं, ऐसा नहीं है। राइट्स राइट्स पर कभी भी सियासत नहीं होती है। आर्ट के ज़रिए सियासत की जा सकती है, पर ये गलत है। अगर आपका कंट्री गदर टू जैसी मूवीज़ को अच्छी मूवीज़ समझता है तो आपकी कंट्री की सोच गलत है, जो कि आप एक पॉलिटिकल एजेंडा को आर्ट से रिलेट कर रहे हो, इंफॉर्मेशन के लिए आपने कर दिया ठीक है, लेकिन उस पर पूरी मूवीज़ बना देना या आपने आर्ट ख़त्म कर दी है, आप सियासत में घुस चुके हो। तो गैर सियासी होने का मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि आपको सियासत में इंटरेस्ट नहीं है या आप राइट्स के बारे में नहीं बोलना चाहते, या आप ये बोलना चाहते हो कि देखो जो मेरा एजेंडा है ये एक, ये एक सॉलिड एजेंडा है, इस एजेंडे को सामने रखकर मैं पीछे बैकडोर से कोई सियासत नहीं कर रही हूँ किसी और चीज़ के लिए। ये गैर सियासी, सिया, वोट देकर हर कोई सियासी है।
देखें, बात ये है कि जो मैंने भी बात की थी वो ये है कि आई मीन कि आप किसी भी पर्सपेक्टिव से आप आ जाएं, लेकिन जब आपकी एक पॉलिटिकल ओपिनियन है तो वो सियासी है और वो होनी चाहिए। मेरा उस पर एम्फेसाइज मैंने ये किया था कि जनरली हम देखते हैं कि we feel very very proud being, जैसे आप you feel very proud being asexual, <laughs> which is which is like kind of I mean shocking for me as well कि हाँ कि जो है ना कि सारा को अगर ऐसे देखें तो फुल ऑफ ग्लैमर और रोमांस और इंटीमेट और सब कुछ, एंड she is saying कि भाई I am asexual, मुझे तो दूर तक मेरा कोई ताल्लुक नहीं है उसके साथ, ठीक है।
Yes, I, I do feel. हम हम यहाँ के लोग नहीं समझते हैं। ग्लैमर, हॉटनेस, या हाँ, it's not like that. I'm asexual. बिल्कुल नहीं।
सो सेम गोज के आई होप कि you are not apolitical, कि जब हम
No, no, I am uh, not apolitical. I'm not saying it, but I am just saying it कि सियासत होनी चाहिए, सियासत कभी भी गलत नहीं है, डेमोक्रेसी होनी चाहिए। मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आपकी हर चीज़ में सियासत ही हो। सम टाइम आप सेलिब्रेट कर रहे होते हो अपनी एग्जिस्टेंस।
हाँ, true true that true that true that.
लाइक आप hijra फेस्टिवल की बात करो, क्यों रखा इसको हमने नॉन पॉलिटिकल? इसलिए रखा क्योंकि we really want to celebrate and we don't want कि ये पॉलिटिकल पार्टीज हमारे फेस्टिवल की बुनियाद पर अपनी सियासत को चमकाएं, इसलिए रखा हमने।
So you know what, हाँ आपने इसको प्योर आर्ट रखा है, but still this is a political stance कि हम इसको सेलिब्रेट करना चाहते हैं, this is the perspective.
प्योर आर्ट रखा है। एग्जिस्ट देखो ये तुम्हारी सोच है, मैं तो कह रही मैं नॉन पॉलिटिकल हूँ। अब तुम खुद मुझे पॉलिटिक्स में लाना चाहते हो तो मैं कुछ नहीं करना चाहती।
What do you think about Imran Khan?
सब कहते हैं वो हैंडसम है तो होगा।
<laughs>
That's what I think.
So this is what you think.
Only.
So this is what apolitical is.
I didn't said.
<laughs>
I said about things and the people I am saying. I'm not saying about me. Obviously, I have an opinion. Obviously, I will say this, but I am saying that we have to keep things different. Right now, politics तो हमारा डिनर का डिस्कशन बन गया है ना। एवरीबॉडी डिस्कसिंग, अच्छा खान, अच्छा पीएमएलएन, अच्छा मरियम नवाज की बेस से लेकर चप्पल से लेकर खान साहब के शलवार कमीज तक आ गया है टिकटॉक में सियासत घुस गई। I don't like it, I don't like it at all. And there are people Jawad who don't want to stay in this thing, जिनको ये डैमेज कर रहा है, जो नहीं सियासी बयानात देना चाहते पर वो एक्टिविस्ट हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सियासतदान ही हो, आप सिर्फ एक्टिविस्ट हो सकते हो, आप सियासतदान नहीं हो, आप एक्टिविस्ट हो। फिर फिर उन लोगों को आप क्या बोलोगे? आसमा जहांगीर या इस तरह के और भी बहुत से एक्टिविस्ट हमारे पास गुजरे हैं जो कि नहीं ज्वाइन करना चाहते सियासत, पर वो एक्टिविज्म कर रहे हैं। मलाला की मुझे पॉलिटिकल तंजीम का नाम बताएंगे आप?
Being a part of any नहीं नहीं being a part of any political party और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन डजेंट मीन कि यू आर नॉट पॉलिटिकल.
But she is advocate.
आप एक्टिविस्ट हैं तब भी आप पॉलिटिकल हैं।
I am happy to be an activist only. I don't want to be a political because आप फिर पार्टी में जाते हो तो बोलते हैं अच्छा सुने पार्टी के बंदे इस इस केस में हैं, आपने इनका नाम नहीं लेना।
<laughs>
अरे भाई क्यों नहीं लेना, उसने गलत किया है, मुजरिम तो मुजरिम है, पर अपनी पार्टी के बंदों को आप नहीं बोल सकते। ये रीज़न था मेरा किसी भी पार्टी को ज्वाइन ना करने का। I don't want to join.
So being a doctor, I mean कि ये कम्युनिटी के लिए भी एक बड़ी प्राउड की बात है, एक अचीवमेंट है, एंड uh, आपने एक रोल मॉडल, एक एग्जांपल सेट किया है। तो डू यू थिंक कि इससे जो है वो कोई बेहतरी आएगी, कुछ विद इन कम्युनिटी कोई एजुकेशन बेहतर होगी?
मुझे लगता है मेरा डॉक्टर बनना एक ख़तरे के तौर पर लिया गया है विद इन कम्युनिटी। मतलब मुझे लगता है कि मैं एक चलता फिरता ख़तरा हूँ उनके लिए, uh, क्योंकि uh, नई जनरेशन जो अभी वाली है ना, मतलब like mine age, Gen Z and all that, they are very happy. मतलब you know, मतलब we are very happy and proud and या या ये हैप्पी वाला सीन। बट जो मुझसे पहले की जितनी भी जनरेशन है, जो कि एक बहुत बड़ा स्टॉक बनता है, स्टॉक बोल रही हूँ सॉरी, बट स्टॉक ही कहना चाहिए, वो उनके लिए मैं एक बहुत बड़ा ख़तरा हूँ। उनके लिए तो मैं ख़तरा 2010 में ही बन गई थी जब मैंने इंग्लिश बोलती थी, और उस वक्त कोई ख्वाजा सरा इंग्लिश नहीं बोलता था। उन्होंने बोला ये इंग्लिश बोलती है, जीन्स पहनती है, ख्वाजा सरा नहीं। तो ख़तरा तो अब तो मैं डॉक्टर बन गई, उनको लगता है कि मेरे डॉक्टर बनने से लोगों में आगाही ज़्यादा आ गई, लोगों ने हमारी जॉब के ऊपर बात करना शुरू की, ना कि हमें भीख देना कितनी है और कितनी नहीं, उस पर बात करना बंद कर दी। लोगों ने हमें फंक्शंस पर बुलाने के बजाय नाचने के लिए जब गेस्ट ऑफ ऑनर्स बुलाना शुरू किए तो वो पैसा बंद हुआ। तो कम्युनिटी ने ज़्यादातर जो कम्युनिटी थी जो कि चेंज नहीं चाहती थी, उनके लिए मैं एक ख़तरे की सिंबल के तौर पर ली गई, और मुझे नीचे लाने के लिए बहुत चीज़ें विद इन कम्युनिटी भी की गई कि किसी तरह मैं ऊपर ना पहुंच सकूं।
So there are these conflicts in the community.
yes, कॉन्फ्लिक्ट मुझसे नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट मेरी एजुकेशन, मेरी तालीम या मेरे ब्रॉटअप से है, और वो है।
हाँ। हम्म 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 सो आई मीन के towards the conclusion I just want to ask कि is there any story, any event, any incident which impacted your life किसी भी तरह से किया हो?
इतने सारे हैं यार, मतलब एक तो नहीं चुन सकती। जब आज गोली चलना हो, बाल कटना हो, पापा का मुझे मारना हो, ऑनर किलिंग का विक्टिम बनना हो, उठा लिए जाना हो, मतलब I can not pick. My life is full of disasters and full of गम एंड जो भी बोलना चाहो। I think somebody should make a biography if they want to know. हाँ, I I will give copyrights only then, because मतलब बहुत ज़्यादा था, मुझे भी नहीं पता मैं कैसे ज़िंदा रह गई या बच गई या मैंने सह लिया, because I don't look like this strong in a mirror. I am a very sleek woman with a long hair, beautiful nail art and everything and सी सी सासा वाला थिंग, बट जो मैंने फेस किया है ना उसके लिए बड़ा जिगरा चाहिए। I don't know मैंने कैसे किया। तो it's just like that. If you want to know, buy the copyrights.
सारा, मैंने मतलब जितनी गुफ्तगू हमने अभी तक की और जितना मैंने इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश की, तो अनफॉर्चुनेटली मुझे ये लग रहा है कि विद इन कम्युनिटी जो है वो ज़्यादा रेजिस्टेंस है। मतलब वो एक्सेप्टेंस हम सोसाइटी की, माशरे की और वो सब बात तो हम कर रहे हैं, लेकिन parallel to that I mean कि विद इन कम्युनिटी अगर कोई ट्रांस, कोई ख्वाजा सरा जो है वो पढ़ लिख जाता है, किसी स्टेज पे चला जाता है, तो वो एक्सेप्टेंस नहीं है, वो इनसिक्योरिटी आ जाती है।
बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई दो राहें नहीं है। और आप जैसे किसी पोजीशन पे पहुंचते हो आप पर इल्ज़ामात लगना शुरू हो जाते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप कहीं जॉब कर रहे हो, कहीं काम कर रहे हो, आपके कहीं इंटरव्यू आ जाए, कोई पॉडकास्ट आ जाए, मेरे साथ तो हुआ है सेम, एक मेरा बड़ा इंटरव्यू वायरल हुआ था, उन बेचारे बड़े अच्छे इंसान थे, उन्होंने मुझे ही भेज दिया जिन लोगों ने मैसेजेस किए थे, और देखा तो मेरी अपनी कम्युनिटी थी। तो कम्युनिटी के अंदर ये दो राहें बिल्कुल है। और ये सिर्फ मैंने कहा ना कि दो लोगों में, एक वो लोग हैं जो पढ़ना चाहते हैं, जो इस लाइफ में चेंज चाहते हैं और चाहते हैं वैसे हम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर ही बन जाएं, पर हम ये लाइफ छोड़ना चाहते हैं। एक वो लोग हैं, नहीं हमारा तो मरना जीना ही यही है, गुरु चेला सिस्टम ही से हमने कमाना है, चेला तुम फंक्शन पर जाओ, चेला तुम रोड पर जाओ, ए तुम भीख मांगने जाओ, मैं गुरु बन के घर पे बैठूंगी। और मैं ऐसी भी कुछ हैं जो कि जॉब भी कर रही हैं, ऐसा नहीं कि उनको पता नहीं है, मतलब पढ़ा, पढ़ी लिखी बेशक कम है, जॉब कर रही हैं, उन्हें एनजीओज का भी पता है, एनजीओ में काम भी कर रही हैं, पर फिर भी वो इस सिस्टम को चला रही हैं। और इसमें जो तालीम याफ्ता Transgenders हैं उनको साइड पर किया जा रहा है। चा-, मैं अकेली नहीं हूँ, आप Pakistan के पहली transgender वकील को निशा को ले लें, उसको जितना साइड लाइन किया गया, आप Pakistan की पहली transgender मॉडल को ले लें, उसको जितना साइड लाइन किया गया, मुझे लगता है मुझ पर तो रहम हो गया है, मुझ पर जो जुल्म है वो कम जुल्म हुआ है इन दोनों के बराबर में, ठीक है, क्योंकि शायद मैं बड़ी मुँह फट थी या जो भी था। खैर, तो कम्युनिटी में ये है। और मैंने कहा ना कुछ जो छोटी बच्चे आ रहे हैं अब, जो ना बड़े वो कहते हैं हमें यही करना है। पर जो मेरे साथ के या मुझसे पहले के हैं ना, उन्होंने बड़ा मसला किया है। पुरानी आठ साल पुरानी वीडियोस कहीं भेज देंगे, कभी जॉब कर रही हूँ वहाँ चले जाएंगे, आकर वर्क प्लेस पर तालियां पीटेंगे, हम नंगे हो जाएंगे। अरे भाई मतलब मुझे सवाल है, नंगे मिलकर होगा मिलता क्या है बताओ, आज मैं अभी वो हासिल कर लूँ। मतलब ये धमकी मतलब लोगों को क्या मुझे खुद दी जाती है। तो कम्युनिटी, जैसे मैंने कितना लोगों के बारे में बोला है आपको, पर ये भी गलत है ना। मैं क्यों, क्यों गलत है? क्योंकि हम आप जैसे हैं, हमारे में अच्छे और बुरे दोनों हैं। मैंने तो नहीं कहा कि हम बहुत शुरफा हैं, हमने तो कहा है हम गलत हैं। हम तो तरीका देखिए, मेरे पास नहीं थे अपने लोग, रिलेशंस नहीं थे, तो मुझे समझ नहीं थी कि फैमिली को कैसे डील करते हैं, फैमिली में रहना कैसे होता है, माशरे में रहना कैसे होता है, इज्जत वाली रोटी जिसको कहा जाता है वो क्या है, मुझे तो पहले ये भी नहीं पता था। तो मैं क्या करती। तो अब जब करने की कोशिश करती हूँ तो माशरा तो करता ही है, ये कम्युनिटी ही कहती है अरे यार ये चींटी तो पहाड़ पर चढ़ गई, इसको तो मतलब नीचे उतारो, कहाँ चल गई, मतलब वही बात है यार, बस नहीं हो सकता। मेरे नाम पर खाया भी है, मुझे गिराना भी है, ये है।
अच्छा, तो जो ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही होती हैं ट्रांस राइट्स के ऊपर, और वो आई मीन के क्लेम भी करती हैं कि भाई हम जो है वो राइट्स के लिए, जेंडर राइट्स के लिए काम कर रहे हैं।
हाँ, करप्शन की दुकानें, कोई राइट्स वाइट्स के लिए काम नहीं होता है। ये फार्मूला ना बहुत पुराना हो गया। मैं खुद एक एनजीओ सेक्टर से मैं बताती हूँ आपको, राइट्स के लिए काम ऐसे होते हैं कि हाँ, हम लोग, मैं भी जिस प्रोजेक्ट्स में थी, मुझ समेत जितने भी हैं प्रोजेक्ट्स के अंदर पैसे आते हैं। लेट्स सपोज एचआईवी का प्रोजेक्ट है तो एचआईवी की रोकथाम के लिए पैसे आए हैं, मैंने कोई अपने पर्सनल काम नहीं किया ये, तो आपको मुझे थैंक यू बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। मैं इस चीज़ की सैलरी ले रही हूँ, ठीक है। एक्टिविज्म वो होता है जो जिसके मैं पैसे एटलीस्ट ना ले रही हूँ। मेरे नज़र में ये जो मैं काम अपने दिल से कर रही हूँ, जो मैं जोश हो खरोश हो। तो ये जो एन जी ओज़ हैं इन्होंने एक अलग माफिया फैला दिया। चार पांच एन जी ओज़ ने आपस में डील कर ली है, जो भी प्रोजेक्ट आते हैं एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, किसी और को मिलता है, एक साथ मिलकर उसकी कंप्लेन कर देते हैं। यहीं पर ये लोग यहाँ से प्रोजेक्ट बंद होगा इधर जाएंगे, यहाँ से बंद होगा इधर जाएंगे, ये होगा। वही गिने चुने चेहरे आपको नजर आएंगे। वहीं पर अस्सी लाख का प्रोजेक्ट है तो दस लाख इन्वेस्ट होगा और सत्तर लाख कहाँ गया है वो नहीं पता। अगर आप पूछ लो कि किधर है, आपने हमारे चेहरों पर लिया, और अक्सर तो ऐसा हुआ है कि transgender ही लीड कर रही हैं, फिर भी हो रहा है, तो वो कहेंगी अरे तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने हमें ये पूछ लिया। भाई क्यों नहीं पूछ सकती, मैं स्टेक होल्डर हूँ Transgenders के ऊपर अगर फंड आया है तो मैं हर एनजीओ की स्टेक होल्डर में आती हूँ, मैं हक रखती हूँ आपसे पूछने का। तो यहाँ पर थोड़ा सा लूप होल यूएन का भी है, एजेंसीज का भी है जो उनको फंड देती हैं बेहतर माशरे के लिए, वो उन पर मॉनिटरिंग वैसे क्यों नहीं करती हैं? क्यों क्रॉस एंड चेक बैलेंस नहीं है कि पैसा जो Pakistan में ख्वाजा सरा कम्युनिटी की हिफाजत या तालीम के लिए दिया जा रहा है वो आया खर्च हो भी रहा है कि नहीं हो रहा, या वो किसी ने घर ले लिया है? तो बहुत आ, मुझे लगता है एनजीओ सेक्टर में बहुत इंप्रूवमेंट की अब ज़रूरत है। It's high time the people should take it seriously.
hmm hmm. लेकिन उसका कोई उस तरह से कोई इम्पैक्ट उस तरह से हो नहीं रहा,
आया था बीच में, लेकिन अब कम हो गया। बीच में मतलब एक टाइम था आज से तीन दो ढाई साल तीन चार साल पहले जब एनजीओ सेक्टर ने ना फ्रूटफुल काम कर रही थी। पिछले चार पाँच साल से मैं ऐसा देख रही हूँ कि करप्शन बहुत हाई लेवल चली गई है और काम बिल्कुल नीचे आ गया। और यही और यही एक मेन वजह है कि मैं जो डेवलपमेंट सेक्टर है उससे मैंने फ़िलहाल किनारा कशी की हुई है।
ग्राउंड वर्क कोई नहीं है, इम्पैक्ट कोई नहीं है उसका। हाँ।
मैं हूँ पर मैं कहीं जॉब नहीं कर रही डेवलपमेंट सेक्टर में, इसलिए क्योंकि corruption is one of the main reason. Secondly, जब आप मुझसे ये उम्मीद करो कि आप नेपोटिज्म की बुनियाद पर मुझसे कम तालीम याफ्ता बंदी या बंदे को मेरे ऊपर बिठाओगे तो मैं उसको बर्दाश्त नहीं करूँगी। राइट now मैं अपनी लाइफ की उस पोजीशन में हूँ कि अगर मुझे कोई बंदा पसंद नहीं आता है तो मैं उसके साथ काम नहीं करूँगी। पहले मेरे पास ये चॉइस नहीं थी, अब है और मैं उसको अवेल कर रही हूँ।
हम्म हम्म। तो सारा, बीइंग अ डॉक्टर जब आप बात करती हैं तो do you face any discrimination?
No, मैं तुम्हें क्यों क्या बात बोली ना, मुझे मर्द और औरत से डिस्क्रिमिनेशन बड़ा कम मिला है। मर्द से तो फिर भी मिला, वो फंक्शन गोली चलना ये वो, या मुझे लगता है वो कम होगा जितना मुझे transgender से मिला। पर जब मैं डॉक्टर बनकर हॉस्पिटल में थी, मेरे साथ नहीं हुआ। देखो, मेरे साथ वही हादसे हुए जो एक आम लड़की के साथ होते हैं। लड़के ने छेड़ दिया, मतलब ये कोई ठीक नहीं है, पर बता रही हूँ, अब मैं इसको इशू नहीं बना सकती, ट्रांसफोबिया ट्रांसफोबिया ट्रांसफोबिया। मतलब ये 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 मूवमेंट को ख़त्म करना है। जो हमारी बातों पर लोगों ने कम ध्यान देना शुरू किया ना, वो इसलिए फेक कॉल आउट्स बहुत हैं। आज मेरी चेला का मोबाइल छीन गया, ट्रांसफोबिया। अरे बहन, रात के दो बजे तुम्हारी चेला रोड पर थी, कोई मर्द और औरत होता उससे भी छीनता। ये ट्रांसफोबिया नहीं है, ये Crime हुआ है जो कि गलत है, पर वो ट्रांस थी इसलिए नहीं हुआ है। तो ये फेक कॉल आउट्स और ये चीज़ों ने ना जो असल विक्टम है ना उसको तो रोन दिया है। वो बेचारी इंसाफ के दरवाजे खटखटाती रह जाती है। लोग बोलते हैं हाँ उसने नाटक किया था, ये सारी नौटंकियाँ छोड़ो, जाने दो। Literally
So how many chelas do you have?
I have lot of chelas and many of my chelas look like a boy and everybody say कि हाय हाय तुम लड़कों को चेला कर रही हो। इस मैं लड़कों को चेला नहीं कर रही हूँ, वो transgender ही हैं, लेकिन वो माशरे के डर से, खौफ से अपने हुलिये को उस तरह रखना चाहते हैं, तो मैं उन्हें मजबूर क्यों करूं? मैं भी अगर वही पागलों जाहिलों की तरह पहले वाली हरकतें करूंगी तो मेरे चेहरे भी कल को बैठकर इस तरह इंटरव्यू देकर ये बातें कर रहे होंगे, तो मैं वो नहीं करना चाहती। और दूसरी बात, हमारा मास्टर तो कहता है हाय लड़की को तो बेटे पैदा करो, बेटे पैदा करो। अरे बहन, जब मैं बेटे पैदा कर रही हूँ तो मसला क्या है?
अगर लड़के नुमा चेले हैं मेरे तो मसला क्या है, वो जिस तरह ना चाहे। Transgender का मतलब ये नहीं है कि लड़की दिखे, लड़का दिखे या कुछ एमी स्टीरियोटाइप दिखे। वो कैसी भी हो सकती है, वो कोई भी हो सकती है, वो किसी भी शेप में हो सकती है, किसी भी कलर की हो सकती है। It's just that.
अच्छा सारा, मैंने वैसे तुम्हें आ, वो पहले वाली लाइफ भी सेलिब्रेट करते हुए देखा है कि किस तरह से तैयार होना, आज जो है वो पार्टी है, आज जो है वो फंक्शन है, आज उधर जा रहे हैं, तो वो तुमने उस
यार उस वक्त तो बाय उस वक्त मुझे लगता है मैं बाय मैनिक डिसऑर्डर में थी, मैं डिप्रेस थी बहुत एक्चुअली।
नहीं, लेकिन तुमने सेलिब्रेट किया है उसको एट सम एक्सटेंट उस लाइफ को।
ऑप्शन था कुछ क्या?
हाँ, लेकिन मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि अब इस स्टेज पे व्हेन अभी जैसे तुम कह रही थी कि मैंने तो अब दुपट्टा ले लिया, पूरे कपड़े पहन लिए, तो वो जो अंदर वाला जो एक रिबेलियस जो वो पन था और वो चीज़ थी।
हाँ ये हाँ वो फ्रस्ट्रेटेड हो रही हूँ मैं।
हाँ।
मतलब मैं डॉक्टर हूँ, मेरा काम डॉक्टर, जब मैं हॉस्पिटल में जाती हूँ, हॉस्पिटल निकलती हूँ, मैं डॉक्टर हूँ। जब डॉक्टर से निक-, जब मैं हॉस्पिटल से बाहर आई हूँ, अपने घर पे हूँ, होटल में हूँ, तो मैं सिर्फ सारा हूँ, मैं सिर्फ एक इंसान हूँ। लोग ये ब-, याद रखते हैं मैं डॉक्टर हूँ, लोग ये याद नहीं रखते मैंने कितने बड़े बड़े कमर्शियल्स किए हैं, मैंने कितने मेकअप ब्रांड्स किए हैं, मैं कहाँ कहाँ की ब्रांड एम्बेसडर हूँ, मैं एक मॉडल भी हूँ भाई, मैं एक एक्ट्रेस भी हूँ। तो मुझे उस तरह उस लेंस से देखो। मैं बोलना नहीं चाहती पर क्या है, सच तो है, इस इनकार नहीं, मैं एक सेलिब्रिटी डॉक्टर हूँ, मैं सेलिब्रिटी भी हूँ, मैं डॉक्टर भी हूँ, मेरा काम दोनों है। जब मैं दोनों काम कर सकती हूँ, दोनों को डिफरेंट रख सकती हूँ, तो आप मेरी इज्जत दोनों जगह क्यों नहीं कर सकते हो? और हाँ, मुझे पहनने यार, मुझे अच्छे लगते हैं छोटे कपड़े पहनना, मतलब मैं अपने लिए पहनती हूँ, तुम मत देखो ना।
हम्म। और अगर और अपने पर्सनल टाइम में आप जो भी कर रहे हो, इवन पन कर रहे हो तो मसला नहीं है,
हाँ हाँ, और एक और बात जवाब, जो डिबेट सारी चल रही है उस डिबेट में क्या कह रहे हैं कि हम औरत नहीं है ना, यही कहना चाहते हैं ना, तो चलो मान लिया। अगर तुम हमें मर्द कह रहे हो तो मर्द पर तो पर्दा फर्ज ही नहीं है, फिर मुझे कौन से कपड़े पहनने का कह रहे हो? पहले अपने पॉइंट्स क्लियर करें ये लोग, फिर मुझे बोलें। औरत मानते हैं मैं पर्दा कर लेती हूँ, नहीं मानते हो तो मैं जैसी भी घूमूं। वो जो रेसलिंग में के जो आ, वो कंपटीशन है उसमें लड़का है मेरे पास ऐड है, बड़ा अच्छा लड़का है, उसे मेरी कोई पर्सनल बात मतलब डिफरेंस नहीं बता रही हूँ, उसे अंडरवेयर में ना बॉडी के ऊपर नंगा है वो, लोगों ने कॉन्ग्रेचुलेशन, वाह भाई तुमने Pakistan का फखर सर से ऊंचे कर दिया। यार भाई उस वो नंगा खड़ा है, तुमने उसको नहीं बोला। या मेरा शोल्डर से हल्का नीचे होता बोलता है लाहौल वाला कुव्वत, लाहौल वाला कुव्वत, नाउज़ुबिल्लाह ये लोग हराम है, इसको मार डालो। मतलब यार कुछ तो रखो, कुछ तो एक जैसा रखो, औरत मान लो मर्द मान लो, पहले खुद तो डिसाइड करो मानना क्या है।
क्लैरिटी तो ले आओ।
नहीं, खुद के पास क्लैरिटी नहीं है, ठीक है, ये कोई अलग स्पीशी जनरेट करना चाहते हैं।
<laughs>
मुझे लगता है पाँच दस साल में बोलेंगे ये वीनस से आए थे, फिर लड़ाई होगी, नहीं ये तो मास्क है, वीनस कैसे तुमने बोला?
हम्म। हम्म।
मास्क वीनस मर्द और फीमेल एसोसिएटेड है ना, वहां भी लड़ाई होनी है, हमें वहां भी भेज दो।
<laughs> हाँ हाँ हाँ।
मैं तो कहती हूँ मुझे चंद्रयान में बांध कर ना सीधा चांद पर भेज दो, मैं बहुत आगे बढ़ना चाहती हूँ।
<laughs> <laughs>
यही एक रास्ता है अब बस। मैं गुजारिश करती हूँ इंडियन गवर्नमेंट से, आप नेक्स्ट टाइम मुझे चंद्रयान पर बांध कर चांद पर भेजें, खत्म।
वाह। या Pakistan में भी आप स्पार्को के थ्रू जा सकते हैं।
नहीं, वो Pakistan तो जन्नत में जा रहा है ना, वो चांद, चांद पर नहीं जा रहे वो।
हाँ। <laughs>
तो मुझे चांद देखने का शौक है, तो मैं किससे रिक्वेस्ट करूं?
हाँ, वो तो फिर उधर ही रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी।
अब इस बात पर बड़ा एहतजाज होगा, बड़ा कंट्रोवर्सी होगी, यार लल्ला इसकी लल्लो इतनी चलती है ये।
हाँ।
मुझे लगता है मुझे शायद एजेंट का भी नाम दिया जाए, इंडियन एजेंट है। मैंने आपकी गैरत को झटका दिया है। मुझे चांद देखना है दुनिया में, अगर मैं देखना चाहती हूँ तो मुझे चांद दिखाओ। मुझे जन्नत के वादे तुम नहीं करो, वो तुमने नहीं देनी, वो अल्लाह ने देनी है। तो ये वादा अपने पास रखो, मैं वो खुद कर लूंगी। चांद पर जाने की तैयारी करो अब।
वाह, चलें जाएं तो हमें भी बताइएगा।
I really want to. Modi ji मान जाए मेरी बात, पर कहाँ मानेंगे वो।
<laughs> अच्छा, मेरा ख्याल है काफ़ी कलाम हो गया अब, और, अ, मेरा ख-, ख्याल है क्योंकि अभी there are lot of things जो कि मेरे, शायद अगला सेशन हो तो हम उसमें डिस्कस कर सकते हैं, या जिसमें हम जो बात कर भी रहे थे कि जो है वो जब हम इस सिस्टम के अंदर इन डेप्थ अगर हम इसको जो है वो समझने की कोशिश करें या स्टडी करने की कोशिश करें तो फिर हमें शायद उसकी डीप रूट्स को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा।
क्लोजिंग सेरेमनी कर दें।
एक आखिरी सवाल जो कि मेरे लिए बड़ा दिलचस्प है, जैसे मैंने ये कहा कि कलाम, तो कुछ लफ्ज़ जो है ना, कोई वोकेबलरी जो है वो <laughs>
प्राइवेट इंफॉर्मेशन लीक नहीं करूंगी। Sorry, no information I will leak of my community and my community members. जो मसला उनका मुझसे है, मेरा उनसे, हम खुद देखेंगे।
हाँ,
आप लोगों को हमारे बीच पड़ने की जरूरत नहीं है।
हाँ।
सो गेट अ साइड।
नहीं तो I mean कि मैं तो सिर्फ वोकेबलरी समझना चाह रहा हूँ ना, मुझे तो पता भी है ना।
नहीं बताऊंगी, बस वो तुम्हें पता है, मैं नहीं बताऊंगी। मतलब no, sorry, it's confidential, I will not breach confidentiality, no, that's why I am Sara.
तो इसका मतलब है मुझे भी ब्रीच नहीं करना चाहिए उस कॉन्फिडेंशियलिटी को।
हाँ नहीं, मतलब तुम देखो एक आ, तुम एक न्यूज़ रिपोर्टर एंकर के तौर पर अलग एंगल से देख रहे हो, तो पूछो, और बल्कि इस जवाब को आप ऐसे जाने दो कि मैं नहीं बताना चाहती।
हम्म, हम्म, हम्म,
और मुझे लगता है मेरे दूसरे एक्टिविस्ट को भी ये कदम उठाना पड़ेगा अगर हमारी प्राइवेसी को बचाना है।
हम्म,
हमारे पास जुबान नहीं बचेगी, जितने खतरात में हम हैं ना, बहुत जल्द ऐसी सिचुएशन आ जाएगी कि हमें कहीं बंद हुई होंगी और हम एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रही होंगी, तब ये ज़बान काम आएगी, जो लोग समझ नहीं पाएंगे और हम एक दूसरे को बता पाएंगे कि यार ख़तरे में हूँ, तो मैं इसको अब ब्रीच नहीं कर सकती।
हम्म, हम्म, हम्म। नहीं, नहीं, ट्रू दैट, ट्रू दैट। अच्छा सारा, हम, अ, जो कि एक बड़ी एक सेंसिटिव जो है ना वो मेरे और आपके लिए टॉपिक है, जो पिछले हम सात आठ साल से एक प्रोजेक्ट के ऊपर <laughs> जो है वो <laughs> काम कर रहे हैं, it's still, it's still in production, but, uh, हाँ, go to hell, but we but we are aiming कि हम जो है वो नेक्स्ट ईयर में उसको जो है वो रिलीज़ करें और बहुत सारी ऐसी बातें या वो वाली ऐसी कहानियाँ जो कि जो वो सामने नहीं आई और जो कि विजुअली हमारे पास हैं और जो एक पूरी जर्नी है इतने सालों की, उसको जो है वो सामने लाएं और जो देखने वाला है वो इसको विटनेस कर सके कि ये बातें नहीं हैं।
<laughs> Go to हाँ हाँ, तो बस नाम में सब है। जवाब देखो, जब हमने हाँ। हाँ, मुझे नहीं पता लोग क्या बोलेंगे क्या नहीं, पर literally it's so tough for me even and क्योंकि पहले कुछ खोने का डर नहीं था, मतलब I was empty handed यार।
हम्म।
पैस, लोग पैसा समझते हैं खोने का डर हो, पर मेरे नज़दीक पैसा नहीं होता।
हम्म, हम्म,
इज्जत, सोसाइटी आपको क्या देखती है, आपके माँ बाप आपको किस नज़र से देखते हैं, आपकी बहन किस नज़र से देखती है, मेरे लिए ये मैटर करता है। मेरे लिए ये चीज़ें मैटर ही नहीं करती, पैसे की वाली बात।
हम्म।
तो काफ़ी चीज़ें ऑब्वियसली बात है, जब मैं बड़ी हो गई, सात आठ साल से काम चल रहा है, सात आठ साल में इंसान की सोच बदल जाती है। मैं भी काफ़ी मैच्योर हो गई हूँ और ऐसी बहुत सी उसमें चीज़ें हैं जो कि इवॉल्व किया है, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें लगता है कि शायद ज़्यादा हैं, हमें उसे कम करना चाहिए।
बिल्कुल इवॉल्व हो जाता है, मतलब हम दोनों ने इवॉल्व किया इस प्रोसेस के अंदर। हाँ।
पर सवाल ये है कि एक्चुअली जो बच्चे आते हैं ना, जब मुझ जैसी सारा आती हैं, वो इन सबसे गुजरती हैं, चाहे आप कैमरा पे दिखाओ या ना दिखाओ। तो मैं बड़ी कंफ्यूज हूँ कि इसको जाने दूँ या ना जाने दूँ डॉक्यूमेंट्री को।
हम्म।
वो इसलिए कि एक तरफ जहाँ मुझे अपना ख्याल और अपनी इमेज की बात आती है तो मेरा दिल करता है कि मैं इसको नहीं जाने दूँ, इसको रोक दूँ।
हम्म।
पर वहीं जब बात आती है कि यार ये मैंने किया, मैं तो डॉक्टर बनकर निकल आई कीचड़ से, पर बाकी सब तो नहीं निकल पाए, क्योंकि जब बात वो सब कुछ नॉर्मल लगता है उस वक्त, ठीक है, उस वक्त की नशा करना नॉर्मल लगता है उस वक्त, आ, मैं क्या कहूँ आपको, उस वक्त शायद मुंह में मुंह डालना या नाचना या ये सब करना आपको नॉर्मल लगता है, पर जब आप, आप डिप्रेशन में ना उस दर्द, उस दर्द को ना प्लेजर समझते हो, वो एक्चुअली आपका टॉर्चर है।
हम्म। ट्रू। हम्म। वो प्लेजर आपको, वो एक्साइटमेंट आपको मिल रही होती है। हम्म। हम्म।
आप मेंटली इतने ट्रॉमा में होते हो कि आप समझते हो वो स्टॉकहोम सिंड्रोम टाइप चीज़ कि आप पर जो जुल्म करने वाला होता है ना, आपको उसी से प्यार हो जाता है। तो ये एक बड़ी खुद में भी जुस्तजू है और हम इसको सेंसिटिव लेंगे, लेकिन आई थिंक समहाउ इस चीज़ को दुनिया के सामने आना भी ज़रूरी है कि क्या होता है, क्या हुआ है और कितनी रिबेलियस थी मैं। तो हाँ, डर है, ऑब्वियसली होता है। डर इस बात का नहीं है कि उस स्क्रीन पर क्या है, डर इस बात से है कि सोसाइटी ये नहीं सोचेगी कि ये इस जगह से निकल कर यहाँ तक पहुँची है, वो सोचेगी ये ये है।
अच्छा, आपकी इस बात से ना मुझे एक और इसमें एस्पेक्ट आया और मैंने सोचा था मैं इस पर डिस्कस करूँगा कि किस तरह जो है वो एक बच्चा एक, एक सेन इन्वायरमेंट जिसको हम कहते हैं नॉर्मल इन्वायरमेंट, हालांकि वो एबनॉर्मल इन्वायरमेंट है, वहाँ से निकल कर और जो है वो डेरे पे पहुँचता है और जो है वो कम्युनिटी में पहुँचता है और इस उसका हिस्सा बनता है।
कैसे बताऊँ कैसे पहुँचता है? एक बच्चा लिपस्टिक लगाने के लिए डेरे पहुँच जाता है, ऐसे पहुँचता है। रात को साढ़े तीन चार बजे जब मेरी अम्मा ने मुझे बोला कि तुम्हें जाना पड़ेगा वरना तुम्हें मार दिया जाएगा, तो उस वक्त आ, मैं बड़ी बहुत ज़्यादा छोटी थी यार, बारह तेरह साल, तेरह चौदह साल, बस चौदह से ऊपर नहीं थी मैं।
हम्म।
तो मतलब मेरे जहन में था, मेरे पास ढाई सौ तीन सौ ऐसे कुछ पैसे थे और मतलब अम्मी के अम्मी भी बस मुझे यही बोल पाई, इससे ज़्यादा उनके पास भी बोलने का मौका नहीं था। तो मैं रोड पर आ गई। रोड पर जब आई तो पेट की भूख ने किसी की गाड़ी में बिठा दिया और लिपस्टिक की चाहत ने डेरे पहुंचा दिया। तो ये ऐसे ही आता है बच्चा। इस
मतलब वो खु, उसको खुद ही कहीं ना कहीं से वो
हाँ उठा कर नहीं लेके जाते, ये कहाँ पर है भाई, कहीं नहीं लेके जाते, ना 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 ना, ये नहीं है।
हम्म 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 क्योंकि आप अपनी खुद ही अपनी चाहत में, अपनी तलब में आप तलाश कर लेते हो।
ख्वाजा सरा नहीं लेकर जाते, ना ही छीनते हैं किसी का बच्चा, आज तक नहीं हुआ। अगर हुआ है तो ये जुल्म हुआ है, ये गलत हुआ है, उस पर सज़ा होनी चाहिए, उसको घर पे, उसको जेल जाना चाहिए। लेकिन जितने केसेस मैंने देखे हैं, जितनी ख्वाजा सरा से मिली, और मैं अनगिनत से मिली, मैं तो रहती ही उन्हीं के साथ थी, तो ऐसा नहीं था।
हम्म हम्म हम्म
लिपस्टिक लगाने की चाहत हमें ले आती है, हमें सिर्फ ये बोलना कि बेटी बैठ जाओ, आऊँगा से आऊँगी की चाहत हमें डेरे ले आती है।
हम्म हम्म वाह।
सिर्फ बोलने आप मुझे आऊँगा के बजाय आऊँगी बोल देना, मैं खुश हो जाती। बस ये है, ये है चाहत, और इस पर इतनी जान जा रही है।
एक्सेप्टेंस मिल गई। हाँ हम्म वाह। हाय हाय वाह। Sara, thank you so much for your time और आई मीन के फॉर दिस डिस्कशन, और मेरा ख्याल है कि यहीं से हम इसको फिर से कंटिन्यू करेंगे।
Always welcome.
Thank you.